हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? जैसा कि आप जानते ही हैं, मेरा नाम है sanjiv kumar jindal. मैं पिछले उनतीस सालों से एक एचआर रिक्रूटमेंट प्रोफेशनल हूं और इतने सालों के एक्सपीरियंस के दम से मैं आप सबके लिए part time job, full time job, work from home और फ्रीलांसिंग से रिलेटेड नया वीडियोस बनाकर रेगुलरली लेकर आता हूं। और एक रुपया तो बहुत बड़ी बात है दोस्तों, मैं आप में से किसी की भी जेब से एक पैसा भी कहीं खर्च या इन्वेस्ट नहीं होने देता हूं। तो दोस्तों, आज मैं YouTube पे पहली बार google कंपनी के ही एक बहुत अच्छी पार्ट टाइम कमाई कराने वाले प्लेटफॉर्म से आपकी बहुत अच्छी कमाई पहले ही दिन से शुरू करवा दूंगा। इस प्लेटफॉर्म का नाम है ब्लॉगर साइट। बेसिकली ये आपके मोबाइल फ़ोन पर भी बखूबी चलती है और जैसा कि मैंने अभी कहा, मैं आज YouTube पर पहली बार ब्लॉगर के जरिए 100% फ्री में कमाई करने का एक ऐसा अनोखा तरीका आपको बताऊंगा जिसको रेडी करने में मेरे ऑफिस स्टाफ का पूरा एक महीना लग गया और इस तरीके के बारे में आज तक किसी को नहीं पता है, तो आप जल्दी से कमा लो। दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा कैसे आप 100% फ्री में बिना एक पैसा लगाए बस एक बार अपना एक ब्लॉगर का नया अकाउंट बनाकर उसमें एक दिन मेहनत करके छोड़ दो। जी हाँ, सिर्फ एक दिन मेहनत करके छोड़ दो और फिर ये आपका फ्री का ब्लॉगर अकाउंट सारी उम्र बैठे बैठे या सोते सोते आपको कमाई करके देता रहेगा। और इसके अलावा आप सिर्फ google एडसेंस से ही नहीं बल्कि इसी के जैसी वाइलेक्स डॉट कॉम और एडस्टेरा डॉट कॉम नाम की साइटों की भी एड्स या विज्ञापन लगाकर पहले ही दिन से अपने इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट के जरिए कमाई शुरू कर सकेंगे, जो आपके सेविंग बैंक अकाउंट में सुरक्षित पहुंच जाएगी। तो अगर आप एक स्टूडेंट हैं, housewife हैं, जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, खाली बैठे हैं, कम पढ़े लिखे हैं, ज्यादा पढ़े लिखे हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, आप मेरे आज के बताए 100% फ्री के अनोखे तरीके से इस google कंपनी के ब्लॉगर प्लेटफॉर्म से बहुत अच्छी कमाई कर लेंगे। सब कुछ आपके नए पुराने मोबाइल फ़ोन पर हो जाएगा। और ये मेरी गारंटी है दोस्तों कि जो भी व्यक्ति मेरा आज का ये वीडियो पूरा देखेगा वो इस वीडियो के खत्म होने से पहले 100% फ्री में ब्लॉगर के जरिए पहले ही दिन से कमाई करना सीख जाएगा और वो कमाई कम से कम चार सौ रुपये होगी। जी हाँ, एक दिन के अंदर चार चार सौ करके आप जितनी मर्जी बार पैसा निकाल कर ले जा सकेंगे। ये नहीं होगा कि google एडसेंस पहले आपकी साइट या ब्लॉगर का अकाउंट या जहां पर भी google एडसेंस से कमाई होती है वो पहले उसको चेक करेंगे कि इसके इतने पैरामीटर्स हो गए, इसमें इतना ट्रैफिक आ गया, इतना वॉच टाइम हो गया, फिर कमाई हो गई। जी नहीं, अब google एडसेंस की कॉम्पिटिटर कंपनियां आ गई हैं जो मैं आज के वीडियो में आगे आपको चलकर बताऊंगा, जो google एडसेंस की तरह ही कमाई कराती हैं और पहले ही दिन से बिना कुछ चेक किए आपका ब्लॉगर अकाउंट बनते ही दो मिनट के अंदर यानी कि 120 सेकंड के अंदर अंदर विज्ञापन लग जाते हैं, कमाई शुरू हो जाती है। अब आप में से काफी लोग सोचेंगे कि आपको तो इस ब्लॉगर प्लेटफॉर्म के बारे में पहले से ही पता है, जाहिर है पता ही होगा, और शायद काफी लोग इससे कमाई करने की कोशिश पहले से ही कर चुके हैं पर फेल होकर थक कर बैठ चुके हैं या फिर आप में से काफी लोगों ने अभी तक इस ब्लॉगर नाम के प्लेटफॉर्म से कमाई करने का प्रोसेस शुरू ही नहीं किया है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक ब्लॉगर से कमाई करने की कोशिश ही नहीं की है तो फिर तो आज का मेरा ये वीडियो आप ही के लिए है। और आप में से जिन लोगों ने कोशिश तो की पर अभी तक कमाई शुरू नहीं कर सके, उनके लिए मैं आज के अपने इस वीडियो में ऐसे ऐसे कमाल के खुलासे करूंगा कि वो सभी बिल्कुल हक्के बक्के रह जाएंगे, क्योंकि उनको ये लगेगा यार हमें तो ये सब पता ही नहीं था, क्योंकि वो सभी लोग अभी तक गलत तरीकों से कोशिश कर रहे थे इस ब्लॉगर से कमाई करने की और इसीलिए कमाई शुरू नहीं कर पाए आज तक। और इससे भी ज्यादा ये कि जिन लोगों ने अभी तक दूसरे यूट्यूबर्स की वीडियोस देखकर blogging से कमाई करने की कोशिश की, उन सभी यूट्यूबर्स की नीयत ही ठीक नहीं थी। दोस्तों, मुझे ये कहते हुए बहुत दुख होता है पर यह सच है, वो सभी यूट्यूबर्स तो बस आपको रंगीन सपने दिखाकर ब्लॉगर के कस्टम डोमेन या कस्टम नेम्स बेचकर खुद अपने लिए कमीशन कमा रहे थे और इस सारे गेम में आपकी तो बस जेब ही कट रही थी। तो कमाई होना तो बहुत दूर की बात थी। अब हो क्या रहा था दोस्तों कि आपको दूसरे यूट्यूबर्स द्वारा यह कहा जा रहा था कि अगर blogging से कमाई शुरू करनी है तो आपको सबसे पहले किसी प्राइवेट कंपनी द्वारा बेचा जा रहा कोई नाम या डोमेन खरीदना पड़ेगा, और जो आप उन्हीं यूट्यूबर्स के वीडियोस के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके खरीद सकते हैं और वो आपको छह सौ रुपए से सात सौ आठ सौ रुपए में मिलेगा, पर वो आपको हर साल रिन्यू भी कराना पड़ेगा, यानी कि आप फंस गए। जबकि मैं आपकी आंखें खोल दूं दोस्तों कि ये google कंपनी का ये जो ब्लॉगर प्लेटफॉर्म है, आपको सारी जिंदगी हंड्रेड परसेंट फ्री में रहने वाला एक नाम या डोमेन वैसे ही अपनी तरफ से फ्री में दे देता है, तो आप पैसा खर्च करके कोई नाम या डोमेन क्यों खरीदेंगे भला किसी यूट्यूबर के कहने से। इसके अलावा फ्री होने के कारण आप इस ब्लॉगर कंपनी द्वारा दिए जाने वाले दस अलग-अलग नाम या डोमेन लेकर आप दस अलग-अलग कैटेगरीज के ब्लॉगर अकाउंट शुरू करके दस अलग-अलग तरीकों से ब्लॉगर से कमाई कर सकते हैं, जिससे आपके कमाई करने के चांसेस दस या बीस गुना बढ़ जाएंगे। अन्यथा अगर आप इन दूसरे यूट्यूबर्स के हिसाब से चलते तो आप दस अलग-अलग डोमेन खरीदने से ही डरते, और अगर खरीद भी लेते तो छह सात हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट कर देते, और शायद आप में से ज्यादातर लोग ऐसा करते ही नहीं, बस एक अपना ब्लॉगर का अकाउंट एक नाम से शुरू करके बस उसी में ही कोशिश करते रहते, तो फिर आपने कामयाब कहां से होना था। क्योंकि दोस्तों जब तक आप दस बारह अलग-अलग कैटेगरीज में ब्लॉगर से कमाई करने की कोशिश नहीं करेंगे तब तक कमाई नहीं होगी। देखिए दोस्तों, मुद्दे की बात यह है कि अगर कोई भी यूट्यूबर आपको blogging से हजारों लाखों रुपए कमाने की ट्रिक्स बता रहा हो और अपने उसी यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में किसी कस्टम डोमेन या ब्लॉगर का नाम बेचने वाली किसी प्राइवेट कंपनी की साइट का लिंक लगा रखा हो, तो आप समझ जाइए उस यूट्यूबर का मेन इंटरेस्ट कस्टम डोमेन को आपको बेचने का है। वो आपके हित में कोई भी बात अपने उस वीडियो में बोलेगा ही नहीं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ब्लॉगर से कमाई करने के लिए ब्लॉगर से मिलने वाला फ्री का नाम ही काफी है या अपनी जेब से पैसा खर्च करके कस्टम डोमेन लेने का भी कोई एक्स्ट्रा फायदा होता है क्या? यह भी खुलासा साफ-साफ कर लेते हैं, दूध का दूध और पानी का पानी। तो अब अगर ब्लॉगर से सारी दुनिया कमा रही है और आप ही नहीं कमा पा रहे हैं तो फिर ये बहुत जरूरी बातें क्लियर होनी चाहिए। तो इसके लिए दोस्तों मैंने सीधे ब्लॉगर कंपनी के ही कस्टमर केयर डिपार्टमेंट को दो अलग-अलग मैसेज कर दिए और सिर्फ एक घंटे में मुझे उनकी तरफ से जवाब भी आ गए। अब वो मेरे दोनों सवाल और ब्लॉगर कंपनी के जवाब ये रहे आपके स्क्रीन के ऊपर। तो पहला सवाल मैंने ब्लॉगर के कस्टमर डिपार्टमेंट से पूछा कि अगर मैं किसी बाहर की प्राइवेट कंपनी का कस्टम डोमेन ना खरीदकर ब्लॉगर द्वारा ही दिया जाने वाला 100% फ्री का एक नाम या डोमेन इस्तेमाल करता हूं तो क्या फिर google एडसेंस मेरे ब्लॉगर अकाउंट में एडवर्टीजमेंट लगाएगा, या फिर फ्री का नाम या डोमेन इस्तेमाल करने की वजह से कहीं मेरी कमाई तो कम नहीं हो जाएगी? तो ब्लॉगर कस्टमर केयर का जवाब आया, देखिए आपको ये दिख रहा है कि आपकी कमाई में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे आप 100% फ्री का नाम यूज करें जो ब्लॉगर कंपनी खुद ही देती है। ठीक है, तो ये सवाल का जवाब आपको मिल गया। अगर आपके दिमाग में दुविधाएं हो, यूट्यूबर्स ने, दूसरे वालों ने इस तरह के बहुत सारे दुविधाएं इकट्ठी कर रखी हैं आप लोगों के लिए। और दूसरा सवाल मैंने फिर ब्लॉगर के कस्टमर केयर डिपार्टमेंट में यह पूछा कि अगर मैं किसी प्राइवेट कंपनी का कस्टम डोमेन अपने ब्लॉगर अकाउंट में लगाता हूं तो क्या मेरी कमाई ज्यादा होगी बनिस्पत मैं ब्लॉगर का ही फ्री का अकाउंट लगाता हूं? तो यह भी बता दीजिए, क्योंकि अगर सिर्फ पांच सात सौ रुपए साल के खर्च करके पेड डोमेन लेके मेरी कमाई ज्यादा होती हो तो मैं वो कर लूंगा। तो इसका भी जवाब आप देख लीजिए क्या आया हुआ है। इसका जवाब उन्होंने लिखा है कि कमाई में या कमाई करने की क्षमता में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कहने का मतलब यह है कि ये सारी भ्रांतियां यूट्यूबर्स या सोशल मीडिया के ऊपर दूसरे इन्फ्लुएंसर्स ने अपने फायदे के लिए फैला रखी हैं। दोस्तों, आप अपनी जेब से एक पैसा भी कभी ब्लॉगर से कमाई करने के लिए खर्च मत करना। खैर, तो ये तो आपको क्लियर हो गई बात, ठीक है। अब दोस्तों आपकी इस ब्लॉगर के जरिए पैसा कमाने की जो ये प्रचंड चाह है, तो इसका बहुत ज्यादा फायदा उठाकर कुछ यूट्यूबर्स अपने वीडियोस के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको अपना कोई whatsapp का या telegram अकाउंट का लिंक दे देते हैं और कह देते हैं वहां आ जाओ, ठीक है। और फिर वहां आपको बुलाकर बहला फुसलाकर कोई कोर्स बेचने की कोशिश करते हैं, या ये कहते हैं कि वो अपनी तरफ, क्योंकि वो ये शो करते हैं अपने वीडियोस में कि वो बहुत कमा रहे हैं, ठीक है। और फिर ये आपको कहते हैं कि वो अपनी तरह, यानी उन्हीं की तरह आपको भी ब्लॉगर से पैसा कमाने के तरीके सिखाएंगे और उसके बदले में आपसे 2000, 4000 या 10,000 रुपए तक मांगते हैं। और आप में से कई लोग पैसा दे भी देते हैं, पर ऐसे पेड कोर्सेस लेने के बाद भी आपकी कभी कोई कमाई शुरू नहीं होती है दोस्तों। तो दोस्तों ये तो मैंने आपको बातें सुनाई ब्लॉगर से कमाई करवाने का झांसा देकर आपको लूटने के तरीके जो यूट्यूब पर धड़ल्ले से चल रहे हैं। अब सुनिए बिना एक पैसा लगाए real और प्रैक्टिकल कमाई करने का तरीका इस ब्लॉगर से।
देखिए दोस्तों, google कंपनी ने ये ब्लॉगर प्लेटफॉर्म उन लोगों के लिए बनाया था जो इसमें अपनी तरफ से कुछ ऐसी जानकारियां डाल दें जो आम लोगों के बहुत ज्यादा काम की हों, और फिर आपके इस ब्लॉगर प्लेटफॉर्म को वो google कंपनी ही प्रमोट कर दे। बहुत सारे लोग आएं, आपके द्वारा जानी गई जानकारियों को पढ़ें और google कंपनी वहां पर google एडसेंस के विज्ञापन लगा दे और उसमें से जो कमाई हो 50% वो आपको दे दे, मोर और लेस जैसे कि यूट्यूब पर होता है। अब बहुत बड़ा सवाल यह है कि जब इस ब्लॉगर प्लेटफॉर्म पर लाखों लोग पहले से ही कमाई करने की कोशिश कर रहे हैं अपने अकाउंट बना बनाकर, तो आपके नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट में आप ऐसी कौन सी जानकारियां डाल दोगे यार कि पूरी दुनिया के लोग आपके इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पर खिंचे चले आएंगे, क्योंकि आपके पास तो ऐसी कोई जानकारियां हैं ही नहीं मुझे लगता है। तो दोस्तों, आप मेरी ये बात सुनकर बुरा मत मानिएगा, आप मेरे फॉलोअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, मैं आपकी रग रग से वाकिफ हूं, आप चिंता मत कीजिए, ये मुझे अच्छी तरह से पता है, ठीक है। अब मेरा यही तो फायदा है ना कि मैं आपको कुछ ऐसी चीजें दे दूंगा जो बेसिकली कमाल कमाल के 200 से ज्यादा ऑनलाइन टूल्स हैं। ये मैं आप सबको गिफ्ट में दे दूंगा, आप सबको ये अलग-अलग यानी कि यूनिक यूनिक और कॉपीराइट फ्री मिलेंगे, जो आप उनको अपने नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट में डाल देंगे। मैं आगे चलकर आपको दिखाऊंगा कहां से मिलेंगे और कैसे डालना है। और पहले ये देखिए कि ये जो ऑनलाइन टूल्स हैं कैसे कैसे कमाल के हैं। देखिए ऐसे ऐसे 200 से ज्यादा कमाल के ऑनलाइन टूल्स आपको आज गिफ्ट कर दूंगा। ये है केस कन्वर्टर, यानी कि स्मॉल लेटर्स में लिखे हुए किसी भी आर्टिकल को कैपिटल लेटर्स में एक बटन दबाते ही ये बदल देता है, और कैपिटल लेटर्स में लिखे हुए किसी भी आर्टिकल को, चाहे वो एक पेज का है चाहे हजार पेज का है, एक बटन दबाते ही स्मॉल लेटर्स में कन्वर्ट कर देता है, यानी उल्टा सीधा कर देता है, ठीक है। इस तरह का टूल लोग ढूंढते हैं, कई बार पेड लेते हैं, लेकिन आपके इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट में ऐसे एक नहीं 200 टूल डले होंगे, तो वो आप ही के बस ब्लॉगर अकाउंट पर आ जाएंगे, हर तरह के टूल वहां पर उनको मिलेंगे। खैर ये पहला था, ऐसे दूसरे हैं, एक दो और दिखा देता हूं। ये है यूट्यूब थंबनेल डाउनलोडर। कई लोग दूसरों के यूट्यूब वीडियोस की थंबनेल डाउनलोड करना चाहते हैं, ठीक है, तो ये फ्री का टूल आपके ब्लॉगर अकाउंट में डला होगा। जिसको भी किसी की भी यूट्यूब की थंबनेल डाउनलोड करनी है 4K या, अ, एच डी क्वालिटी में, वो इस टूल के जरिए डाउनलोड कर लेगा। ये है लोन कैलकुलेटर, ठीक है, लोन देने वाले या लेने वाले लोग आपके इस ब्लॉगर अकाउंट पर आएंगे और लोन कैलकुलेट कर सकेंगे। जीएसटी टैक्स कैलकुलेटर, ये भी बड़ी कमाल की चीज है। google एडसेंस से कितना रेवेन्यू होता है इसको कैलकुलेट करने वाला ये टूल है। अब ऐसे ही कमाल कमाल के 200 से ज्यादा ऑनलाइन टूल्स आपके ब्लॉगर अकाउंट में डले होंगे, तो एक ही जगह पर इतने सारे अलग-अलग टूल्स का इस्तेमाल करने की सुविधा आप लोगों को देंगे, तो उन ऑनलाइन टूल्स को इस्तेमाल करने के लिए सारी दुनिया के 200 से ज्यादा देशों में रहने वाले लोग आपके इस ब्लॉगर प्लेटफॉर्म पर आएंगे ही, उन्हें आना ही पड़ेगा, खींचे चले आएंगे। और आप सिर्फ google एडसेंस ही नहीं बल्कि वाइलिस और एडस्टेरा साइटों से, जो google एडसेंस की कॉम्पिटिटर साइटें आ गई हैं, इनसे तीनों से कमाई करेंगे। और आपने तो दोस्तों 100% फ्री में अपने मोबाइल फ़ोन पर ही ये सारी सेटिंग बस एक बार एक दिन लगाकर करके छोड़ देनी है और फिर बैठे बैठे या सोते सोते भी कमाई करनी है।
अब दोस्तों ये रहा मेरे laptop का स्क्रीन आपकी आंखों के सामने। मैं आज आपको जो भी जानकारी दूंगा ब्लॉगर से कमाई करने की, वो सब आप अपने मोबाइल फ़ोन पर कर पाएंगे। हमने सब चेक कर लिया है। खैर, इस ब्लॉगर साइट का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। क्लिक करते ही इस तरह से आपके laptop या मोबाइल फ़ोन पर खुल जाएगी। अब ये रहा मेरा मोबाइल फ़ोन आपकी आंखों के सामने। उसी लिंक पर क्लिक करने से ये ब्लॉगर की साइट आपके मोबाइल फ़ोन पर आप डेस्कटॉप मोड में चलाइएगा तो ज़्यादा बेहतर चलेगी। डेस्कटॉप मोड करने के लिए अपने मोबाइल फ़ोन पर सबसे ऊपर राइट हैंड में जहां तीन डॉट से क्लिक करते एक विंडो खुलेगी, नीचे से थर्ड कैटेगरी है डेस्कटॉप साइट। बस यहाँ क्लिक करते ही ये ब्लॉगर की साइट आपके मोबाइल फ़ोन पर उसी तरह से चलेगी, आपको कमाई करके देगी, उसमें विज्ञापन भी लगेंगे। जितना भी कुछ मैं आगे इस वीडियो में ब्लॉगर से कमाई करने के अलग अलग तरीके अलग अलग साइटों पर दिखाऊंगा, वो सब कुछ आपके मोबाइल फ़ोन पर इस डेस्कटॉप मोड में हो जाएगा। ठीक है, फिलहाल मैं मोबाइल आपके सामने से हटाकर आगे का काम आपको अपने laptop पर ही दिखाऊंगा। अब मैं वापस अपने laptop पर ले आया। देखिए सबसे ऊपर जहां लिखा है क्रिएट योर blog, बस यहाँ क्लिक करते ही हंड्रेड परसेंट फ्री में यहाँ हम अपना एक blog का अकाउंट बना लेंगे। उसका प्रोसेस देख लीजिए। अब देखिए ऐसा करते ही आप अपने laptop या मोबाइल फ़ोन के उस सेक्शन में ऑटोमेटिकली इस साइट द्वारा पहुंचा दिए जाएंगे जहां आपके सारे जीमेल आईडीज दिखेंगे आपको। उनमें से जिस पर भी क्लिक करके आपने रजिस्ट्रेशन करना है क्लिक कर दीजिए। उसके बाद ये पेज खुलेगा। ऊपर आपको ये इस तरह का एक सेक्शन दिखेगा। ये भारत के लिए या एशियन लोगों के लिए नहीं है, ये यूरोप और अमेरिका के लोगों के लिए है। ये जब भी आपके सामने जितनी भी बार आए बस इसको यहाँ से बंद कर देना है। अब यहाँ पर आपने आपका जो यहाँ पर blog बनने वाला है उसका आपने एक नाम रखना है, टाइटल रखना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, ठीक है। अब मैं आज आपको अपना एक नया blog का अकाउंट बनाकर वहां पर बस एक बार दो तीन घंटे लगाकर मेरे आपको गिफ्ट में दिए हुए कमाल कमाल के टूल्स लगा लेने हैं और उसके बाद फिर ऑटोमेटिकली ऑटो मोड पर आपका ये फ्री में बना हुआ सिर्फ दो घंटे के अंदर जो आप बना लेंगे, ये जो blog बनेगा ये आपको कमाई करके देता रहेगा। क्योंकि मैंने आपको जैसे पहले भी कई बार बता दिया है, ये जो मैं टूल्स आज आपको गिफ्ट करने वाला हूँ, ये जो टूल्स हैं ये सबको अलग अलग मिलेंगे, ठीक है। यानी कि अगर एक पर्टिकुलर टूल एक काम करने वाला है तो आप में से मेरे हर सब्सक्राइबर को जो साठ लाख हैं ये अलग अलग तरीके के मिलेंगे फॉर्मेट में और कलर्स में, ठीक है। तो यानी कि कोई कॉपीराइट का इशू नहीं है, कोई उसके अंदर कॉपी टाइप नहीं लगेगा, कोई डुप्लीकेट नहीं लगेगा। बस आपने इन्हें अपने इस नए बने हुए blog अकाउंट में एक बार दो तीन घंटे की मेहनत करके लगा देना है। मैं भी आपको आगे चलकर लगाना सिखाऊंगा, ठीक है। और उसके बाद ये टूल्स इस तरह के हैं कि इनको इस्तेमाल करने के लिए जिनको इनकी ज़रूरत है वो उन कमाल कमाल के वर्ल्ड क्लास टूल्स का इस्तेमाल करने के लिए आपके इस blog पर आएंगे ही, उन्हें आना ही पड़ेगा क्योंकि और वो कहीं अवेलेबल नहीं है फ्री के अंदर, ठीक है। इसीलिए आपके इस blog अकाउंट में ट्रैफिक आएगा और आप तीन अलग अलग तरीके के विज्ञापन यहां पर लगाकर कमाई कर सकेंगे, यानी google एडसेंस से भी कमाएंगे। उसके अलावा दो और तरीके हैं जो google एडसेंस की ही तरह हैं और पहले दिन से कमाई करके देते हैं, ठीक है। यानी कि आप अब वेट नहीं करेंगे कि google एडसेंस कब अप्रूवल करेगा और कब आप कमाई करना शुरू करेंगे। google एडसेंस बहुत ज़्यादा चूजी हो चुका है, जबकि जो बाकी के दो प्लेटफॉर्म्स हैं, जो कॉम्पिटिटर्स हैं google एडसेंस के, वहां पर भी हम अभी रजिस्ट्रेशन करके उनके विज्ञापन भी आपके इस नए बने हुए blog अकाउंट पर लगाएंगे। मैं आपको लगाना सिखाऊंगा और आप पहले दिन से कमाई कर लेंगे। जैसे ही पाँच डॉलर आप कमा लेंगे, आपके पैसे आपके अकाउंट में पहुंच जाएंगे भारत के अंदर। अन्यथा google एडसेंस में कम से कम सौ डॉलर कमाने के बाद ही, यानी आपके अकाउंट में जब सौ डॉलर हो जाए, यहाँ पर कमाई आपकी हो जाए विज्ञापनों से, तभी आप निकाल कर ले जा सकते थे। लेकिन जो इसका कॉम्पिटिटर मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूँ google एडसेंस का, वो पाँच डॉलर पर भी आपको कमाई निकाल कर ले जाना अलाउ करेगा। मैंने आपको पहले भी बताया था, दोबारा बता दिया। अब टाइटल आपने वो नहीं रखना है जो मैं यहाँ लिखने जा रहा हूँ। आप में से कई लोग ये बहुत बड़ी गलती कर देते हैं कि मैं जो भी लिखता हूँ बस आप वही चीज़ अपने उसी तरह की जो आपको मैं तरीके बताता हूँ कमाई करने के, वहाँ अकाउंट बनाते हुए एग्जैक्ट वही डाल देते हैं या उससे मिलता जुलता हुआ डाल देते हैं। अगर आप में से सैकड़ों लोगों ने वही चीज़ लिख दी टाइटल में जो मैं यहाँ लिखने जा रहा हूँ, तो डेफिनेटली ब्लॉगर आपका वो अकाउंट बैन कर सकता है। आप पर ट्रैफिक ही नहीं आएगा, लोग नहीं आएंगे, यार तो एक ही आदमी ने बना रखे हैं क्योंकि एक ही नाम से, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसा नाम नहीं रखना है, ठीक है। मैं फिलहाल यहाँ पर कोई भी अपने इस blog अकाउंट का नाम रख लेता हूँ, क्योंकि मैं अपने इस नए अकाउंट में टूल्स डालने जा रहा हूँ, इस तरह के ऑनलाइन टूल्स जिनका इस्तेमाल करने के चक्कर में पब्लिक पूरी दुनिया से यहाँ पर आएगी। ये जो टूल्स हैं ये किसी एक भाषा के अंदर नहीं है, तो दुनिया के 200 देशों में अगर कोई भी व्यक्ति उन टूल्स का इस्तेमाल करना चाहेगा तो वो मेरे इस blog अकाउंट में या आपके इस blog अकाउंट में जैसा आपका ऐसा ही बनने वाला है उस पर आएगा ही। अन्यथा अगर आप उसमें कोई चीज़ लिखते हैं किसी एक भाषा में, तो सिर्फ उस भाषा को पढ़ने या समझने वाला व्यक्ति ही आपके उस blog अकाउंट में आता है। लेकिन अगर आप उसमें किसी काम की कोई ऐसी ऑनलाइन टूल जैसी कोई चीज़ डाल देते हैं और एक नहीं बहुत सारे डाल देते हैं, ठीक है। मैं आज आपको 200, जी हाँ, 2 4 5 10 20 नहीं, जैसे पहले भी बताया था, 200 ऐसे कमाल कमाल के एक्सक्लूसिव टूल्स, ऑनलाइन टूल्स देने जा रहा हूं जो आपने अपने इस नए बने हुए blog अकाउंट में डाल देने हैं, जिनका इस्तेमाल पूरी दुनिया के 200 मुल्कों में रहने वाले लोगों को करना ही पड़ता है। इसीलिए वो आपके इस blog अकाउंट पर आएंगे। और तीन अलग अलग प्लेटफॉर्म्स, google एडसेंस और दो और हैं जो google एडसेंस के कॉम्पिटिटर हैं, उन सब के विज्ञापन आपके यहाँ लगे होंगे। आप तीनों तरीके से कमाई करेंगे और पहले दिन से करेंगे। अब मैं यहाँ पर एक अपने इस नए बनने वाले blog अकाउंट का टाइटल डाल देता हूँ। मैंने लिख दिया फ्री वेब टूल्स। आप कुछ अलग लिखिएगा बिल्कुल, ठीक है। बीच में आप एक एक स्पेस रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर मेरा जो या आपका जो blog अकाउंट बनेगा उसका एक यूआरएल या एड्रेस बनेगा जो आप ही बनाते हैं। ये blogspot dot com automatically ये साइट आपको फ्री में देती है और यहाँ पर जो आप भी टाइप करते हैं, यानी अपना एक डोमेन बनाते हैं या अपने blog अकाउंट का एड्रेस बनाते हैं, उसका नाम आप खुद डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। ये आपको अभी तक बेचा जाता रहा है, जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, जिसके अंदर दूसरे यूट्यूबर्स जो आपको ब्लॉगर बनने का ज्ञान प्रदान करते हैं, उनका रियल इंटेंशन, उनकी नियत सिर्फ आपको यहाँ पर एक पेड नाम या डोमेन बेचने की होती है। इसीलिए वो अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में किसी ऐसी कंपनी का एक लिंक लगा देते हैं और उसके आगे उनका एक रेफरल लिंक होता है जिसके अंदर क्लिक करने से आप उस नाम को खरीदते हैं। यहाँ पर हमने जैसा कि अब आपके सामने दोबारा मैं आपके स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, ब्लॉगर अकाउंट की हेल्प टीम को, यानी कि जो इनका सपोर्टिंग स्टाफ है, उन्हें देखिए मैसेज किया जिसमें हमने उनसे पूछा कि क्या अगर हम पेड यानी कि पैसा देकर अपने blog अकाउंट का डोमेन खरीदें या नाम खरीदें किसी भी कंपनी से, तो क्या उसके ऊपर google एडसेंस का अप्रूवल जल्दी आ जाता है? तो इन्होंने साफ जवाब दिया आपके सामने, मैं आपको हिंदी में बताता हूं। इसमें यह लिखा है कि जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। चाहे आप हमारे blog spot dot com के अंदर अपना एक सब डोमेन Free का बना लीजिए जो सारी उम्र Free में रहने वाला है, उस पर भी आपका google एडसेंस का अकाउंट उतनी ही जल्दी या देर से एक्टिवेट होता है जितना कि पेड वाले डोमेन में होता है। आपके सामने ब्लॉगर अकाउंट की तरफ से उनके सपोर्ट स्टाफ ने ये हमें जवाब दिया हुआ है। इससे ये साबित हो गया वो जितने भी यूट्यूबर्स हैं जो आपको ज्ञान देते हैं ब्लॉगर बन के कमाई करने का, उनका real इंटेंशन, उनकी real नियत आपको सिर्फ ये वाला पेड डोमेन बेचने की होती है दोस्तों। तो जिनकी नियत ही सिर्फ आपको कुछ बेचने की है, वो आपको जो ज्ञान दे रहे हैं वो फिर क्या होगा, वो सिर्फ कूड़ा ही होगा। ठीक है, अब आप समझ गए। अब मैं यहां पर दोबारा से टाइप कर दूंगा Free वेब टूल्स, जो मैंने अपने इस blog का नाम रखा था। ठीक है, और यहां पर आपने डालते हुए कुछ भी स्पेस नहीं छोड़ना है, इकट्ठे लिखना है एक और दूसरे। आपने ये ध्यान रखना है कि आपने जो मैंने यहाँ लिखा है ये नहीं लिखना है, ये नाम नहीं रखना है किसी हालत में, इससे मिलता जुलता भी नहीं रखना है। अब देखिए ये कह रहा है कि ये वाला एड्रेस अवेलेबल नहीं है। ठीक है, अगर आप यहाँ पर कोई पेड डोमेन भी लगाते तो वो भी जब आप लेने जाते हैं किसी कंपनी, प्राइवेट कंपनी की साइट के ऊपर, तो वहां पर भी अगर आप कुछ लिखते हैं तो जरूरी नहीं है कि हर डोमेन वहां पर भी अवेलेबल हो। ठीक है, तो इसका best तरीका क्या रहता है, ठीक है, आपने जो भी नाम रखा उसके बाद आपने एक लगा दिया, अभी भी अवेलेबल नहीं है, फिर मैंने उसके बाद दो लगा दिया, अब ये अवेलेबल है। ठीक है, लिखा हुआ आ गया। ये जो आपने सब डोमेन लिया है Free में, जो ब्लॉगर आपको Free में दे रहा है अभी और सारी उम्र Free रहने वाला है, वो जो पेड वाला होता है जो दूसरे यूट्यूबर आपको बेच के निकल जाते हैं ब्लॉगर का ज्ञान देकर, वो आपको हर साल रिन्यू कराना होता है, चाहे 400 या 500 या 600 800 रुपए जितने का भी वो होता है, हर साल आपको रिन्यू कराना होता है। एक बार आपने डोमेन खरीद लिया, आपका वो ब्लॉगर का अकाउंट नहीं चला, आपने उसमें जो भी इंफॉर्मेशन डाली, चाहे आपने उसमें आर्टिकल लिखे या जो भी डाला, उस पर ट्रैफिक ही नहीं आया, फिर भी आपको वो हर साल रिन्यू करना ही पड़ता है। फिर उसके बाद अगर आपने कोई दूसरा नाम से अपना blog का अकाउंट बनाना है तो फिर से डोमेन नेम खरीदो। तो ये जो दूसरे यूट्यूबर्स हैं उन्होंने ये धंधा बना रखा है, हर बार वो आपको कोई नया आइडिया देते हैं ब्लॉगर अकाउंट बनाने का, और हर बार वो आपको एक नया ब्लॉगर का डोमेन खरीदने के लिए प्रोत्साहित करते हैं, और इस तरीके से आपको वो 10-12 वीडियोस में 10-12 डोमेन बिकवा कर आपकी जेबें काट लेते हैं।
तो इस तरीके से आप ब्लॉगर के ऊपर एक हज़ार अकाउंट बना सकते हैं अलग अलग और सब के सब फ्री, सारी उम्र फ्री और कोई फर्क नहीं है। उसी तरीके से फ्री अकाउंट के ऊपर भी google एडसेंस या किसी और विज्ञापन देने वाली कंपनी का विज्ञापन लगता है और उसके ऊपर भी उसी तरह से ट्रैफिक आता है जैसे पेड वाले डोमेन पर आता है। जब ब्लॉगर खुद कह रहा है कि कोई फर्क नहीं है, जो ये वाला डोमेन खुद अपनी तरफ से ये दे रहा है और अगर आप पेड डोमेन लेते हैं तो दोनों के ऊपर ट्रैफिक अलग या ज्यादा आएगा पेड वाले पर, ऐसा कुछ है ही नहीं। देखिए ब्लॉगर ने खुद लिखा हुआ आपके सामने है। आप भी इस तरीके से किसी यूट्यूबर की बातों को आंख मूंद कर विश्वास करके अपनी जेबें ढीली मत कीजिए। आप हर बार इसी तरीके से ब्लॉगर के ऊपर जाइए, उसके हेल्प सेक्शन में, और वहां लिख दीजिए कि जी हमें ये दुविधा है या परेशानी है, डाउट है, वो क्लियर करेंगे। यार आप यूट्यूबर के ही भरोसे क्यों बैठे हो, वो तो आपकी जेबें खाली कर रहे हैं। समझ गए आप? मैं आपको सारी जानकारी हंड्रेड परसेंट फ्री में देता हूं। मेरा इंटेंशन हंड्रेड परसेंट साफ है, सिर्फ आपके हित में है। मैं यहां आपको कुछ भी बेचने की कोशिश नहीं करता हूं। आप मेरे इस वीडियो का या किसी भी साढ़े चार सौ में से किसी भी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोल के देख लीजिए, मैं आपको कुछ भी बेचने की कोशिश कभी भी नहीं करता हूं। खैर, अब हम नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। अब हमारा ये जो ब्लॉगर का अकाउंट बन रहा है, इसका हमने नाम रख लिया और इसका यूआरएल या डोमेन फ्री में ब्लॉगर से ही ले लिया, ठीक है। अब हम यहाँ पर जो लोग हमारे इस blog अकाउंट में आएंगे उन्हें हमारा क्या नाम दिखेगा वो हम यहाँ रखेंगे। जो ब्लॉगर का अकाउंट का नाम है उससे अलग भी हो सकता है, फिलहाल मैं वही रख लेता हूं और उसके बाद फिनिश पर क्लिक कर देंगे, बस हो गया। बस इतना ही रजिस्ट्रेशन था जिसके अंदर हमें डोमेन भी फ्री में ब्लॉगर अकाउंट ने या ब्लॉगर साइट ने दे दिया। ये दोबारा से आपको दिखेगा, ये यूरोपियन लोगों के लिए है, इसको बंद करते चलिए, इसीलिए इसको मैं आपको पढ़कर भी नहीं बता रहा हूँ, ये भारत के या एशियन लोगों के लिए नहीं है। अब ये कह रहा है कि अभी तक आपने नई पोस्ट नहीं डाली क्योंकि नया अकाउंट है, ठीक है। अब हम यहाँ पर टूल्स लाकर लगाना शुरू करेंगे जो मैंने आपको फ्री में दे दिए और दो सौ से ज्यादा हैं। आप में से हर मेरे सब्सक्राइबर को जो साठ लाख हैं, मेरे वो दो सौ टूल्स अलग-अलग फॉर्मेट और अलग-अलग कलर्स में मिलेंगे। अगर आप सब ने ब्लॉगर के ऊपर अपने अकाउंट बना लिए जैसे मैं आपको बनाना सिखा रहा हूं, तो कोई भी दो एक ही तरह के टूल्स एक जैसे नहीं होंगे, ठीक है। अगर साठ लाख लोगों ने दो सौ मेरे टूल्स लगाए अपने अपने ब्लॉगर के अकाउंट पर, तो सबको वही वाले वही काम करने वाले टूल्स तो मिलेंगे, लेकिन उनका फॉर्मेट, उनका कलर अलग-अलग होगा, ठीक है। यही तो मैंने जादू करके दिया आपको और फ्री में मैं दे रहा हूं आपको वो। उससे पहले हम इस अपने ब्लॉगर के अकाउंट पर कुछ सेटिंग्स करेंगे। देखिए, ब्लॉगर बेसिकली एक तरह की वेबसाइट होती है, आप आसान भाषा में ये समझिए, ठीक है, जिसका डोमेन और होस्टिंग ब्लॉगर आपको सारी उम्र के लिए फ्री में देता है। तो आप पेड क्यों लेना चाहते हैं जब जरूरत ही नहीं है? और ब्लॉगर खुद कह रहा है जरूरत नहीं है।
मैंने आपको सबूत दे दिया, आपको प्रूफ दिखा दिया, ठीक है। खैर, अब यहाँ पर जल्दी से कुछ सेटिंग करिए। ये भी कोई यूट्यूबर नहीं बताता है, मेरे स्टाफ ने चेक कर लिया है। बेसिक बेसिक सी चीजें हैं कि आपका ये जो blog का पोस्ट बनने वाला है, एक तरह की फ्री वेबसाइट बनने वाली है जिसे ब्लॉगर ही प्रमोट करेगा, ठीक है। और ब्लॉगर किसका है? google का है, और google ही इस दुनिया का दूसरा भगवान है, ठीक है। इंटरनेट का मतलब ही google है और google का ही ब्लॉगर है जो आपको फ्री में डोमेन दे रहा है, होस्टिंग दे रहा है, ये वेबसाइट बना के दे रहा है। लेकिन इसकी सेटिंग तो आपको करनी पड़ेगी ना कि ये जो ब्लॉगर का आपका नया वेबसाइट या अकाउंट बन रहा है या प्लेटफॉर्म बन रहा है, ये उसी तरह से laptop पर चले, मोबाइल पर भी अच्छी तरह से दिखे, टैबलेट पर भी दिखे, छोटे और बड़े स्क्रीन पर भी ठीक तरह से दिखे। दूसरे यूट्यूबर आपको ये सेटिंग करना बताते ही नहीं है, वो तो बस ये बताकर निकल जाते हैं कि मैं या ये जो सामने आदमी बैठा है क्लेम कर रहे हैं कि 50 लाख रुपए साल का कमाते हैं, 3 करोड़ रुपए साल का कमाते हैं ब्लॉगर से। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि इसको शुरू करने के लिए नीचे डोमेन खरीद लो 500 रुपए का। आप समझ गए गेम, ठीक है। मैं ऐसा नहीं करता हूं दोस्तों, मैं आपको सारे स्टेप्स बताऊंगा, अन्यथा आपका ये जो ब्लॉगर का नया अकाउंट बनने वाला है ये मोबाइल पर ठीक तरह से नहीं खुलेगा। अब वो सेटिंग क्या है पहली बार मेरे इस यूट्यूब के वीडियो में देख लो, किसी ने नहीं बताई, हालांकि बतानी चाहिए। देखिए सबसे पहले थीम पर हम सेलेक्ट करेंगे कि अपना ये जो अकाउंट है इसकी थीम बना लेते हैं और फिर वो सेटिंग्स बताऊंगा। अब दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह है जहां मैं आपको ले आया हूं। इंपॉर्टेंट इसलिए है दोस्तों कि यहां पर ये जो आपको अलग-अलग फॉर्मेट्स दिख रहे हैं, बेसिकली एक तरीके के वेबसाइट के फॉर्मेट्स हैं। ये जो ब्लॉगर के ऊपर आपका अकाउंट बन रहा है या जो भी आप कहेंगे blog खुल रहा है, ये बेसिकली एक वेबसाइट ही होती है, ठीक है। ये इस, इस तरीके से दिखती है। अब पॉइंट यहाँ पर ये है दोस्तों कि आज मैं आपको google एडसेंस के अलावा दो दूसरे google एडसेंस के कॉम्पिटिटर्स कंपनियों के विज्ञापन लगाना आपके इस नए बने हुए blog अकाउंट में सिखाऊंगा। google एडसेंस तो खुद अपनी मर्जी से डिसाइड करता है कि उसने विज्ञापन कहां लगाना है, लेकिन जो इसके कॉम्पिटिटर नए आ गए हैं वो भी यूएसए में ही बैठी हैं दोनों कंपनियां। ये नहीं कि google एडसेंस ने ठेका ले रखा है विज्ञापन लगाने का, ठीक है। अब उनका कॉम्पिटिशन आ गया है, मैं अभी आपको ले जाकर दिखाऊंगा। फ्री में वहां रजिस्ट्रेशन हो जाता है और आप ये खुद डिसाइड करते हैं कि आपका ये जो blog अकाउंट या वेबसाइट फ्री की बन रही है, इसमें आपने विज्ञापन कहां कहां लगाने हैं, कहां कहां भरना है। google एडसेंस उनके भरोसे नहीं बैठे रहेंगे कि वो डिसाइड करेंगे। यहाँ पर जैसे ही आपका ये blog अकाउंट बना, 3 मिनट के अंदर आप विज्ञापन लगाकर चौथे मिनट में कमाई शुरू कर दोगे और जहां जहां चाहो उतने उतने विज्ञापन ला ला कर लगा लोगे अपनी मर्जी से, ठीक है। यही तो जादू है जो मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूं, ओके। अब वो आप अपनी मर्जी से जो विज्ञापन लगा सकेंगे अपनी इस 100% फ्री की वेबसाइट के ऊपर या blog पोस्ट के ऊपर, वो लगाने के लिए आपको कुछ खास थीम ही सेलेक्ट करनी होंगी। मेरे स्टाफ ने चेक कर लिया है कि उन खास थीम या फॉर्मेट्स के ही blog पोस्ट के ऊपर आप अपनी मर्जी से जगह जगह विज्ञापन ठोक सकते हैं, ठीक है, आसान भाषा में, ठीक है। अब वो कौन कौन सी थीम्स हैं ये देख लीजिए, सब पे नहीं लगते हैं विज्ञापन। अब देखिए सबसे पहली जो थीम है वो है सिंपल, ये देखिए ये वाली थीम है। इसके अंदर ये जितने भी हैं इन सब फॉर्मेट्स के अंदर हम जितने मर्जी विज्ञापन ला ला के लगा सकते हैं, जो google एडसेंस की कॉम्पिटिटर्स कंपनियों से हम लगाएंगे, जिसके नाम आपको मैं पहले बता चुका हूं, दोबारा बता देता हूं। एक है एडस्टेरा और दूसरी कंपनी का नाम है वाइलिक्स, ठीक है। ये google एडसेंस की कॉम्पिटिटर कंपनियां हैं, यूएसए के अंदर ही बेस्ड हैं और पहले दिन से हमें ये अपनी मर्जी से वहां से विज्ञापन ला लाकर अपने blog पोस्ट को भरने की इजाजत देते हैं। पहले ही दिन से कमाई कर लो और पांच डॉलर होते ही निकाल कर ले जाओ। google एडसेंस तो कहता है सौ डॉलर पहले कमाओ फिर पैसे दूंगा। ये जो वाइलिक्स है ये कहती है कि पहले ही दिन से कमाई करो, पांच मिनट के अंदर शुरू कर दो और अगर हो सके तो पहले ही दिन में शाम तक पांच डॉलर निकाल कर ले जाओ। सौ डॉलर तक वेट करने की आवश्यकता नहीं है। अब google एडसेंस की जो दादागिरी थी कि जी उसने सारा कब्जा कर रखा था, अब जो विज्ञापन चलते थे ब्लॉगर अकाउंट के ऊपर, वो अब इन दो नई विज्ञापन डालने वाली जो google एडसेंस की कॉम्पिटिटर कंपनियां हैं वाइलिक्स और एडस्टेरा ने खत्म कर दिया। अब वहां से ज्यादा कमाई होगी, google एडसेंस से भी कमाई करेंगे, वो अकाउंट भी बनाना और यहाँ पर लगाना सिखाऊंगा, आप चिंता मत कीजिए। लेकिन मैं आपको ये जो नए प्लेटफॉर्म आए हैं उनसे पहले कमाई करना सिखाता हूं, क्योंकि वो पांच मिनट के अंदर कमाई शुरू कराते हैं। तो पहला हो गया ये सिंपल वाला, ठीक है, और दूसरा हो गया पिक्चर विंडो, वो देखिए नीचे ये वाले, ठीक है, और तीसरा है वाटरमार्क, ये हो गए चार हो गए ये फॉर्मेट्स, ठीक है। और उसके बाद उसके नीचे है ये वाला, ठीक है, इसके अंदर ये तीनों फॉर्मेट्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके नीचे है ट्रैवल। इसके अलावा भी फॉर्मेट्स हैं लेकिन उनके अंदर आप अपनी मर्जी से विज्ञापन नहीं लगा सकते एडस्टेरा और वाइलिक्स से निकाल निकाल कर, जबकि ये जो फॉर्मेट्स हैं इनमें लगा सकते हैं, भर सकते हैं। जितना उसमें माल डाला है आपने, यानी कि टूल्स डाले हैं, उनसे ज़्यादा आप विज्ञापन लगा सकते हैं, ठीक है। अगर कोई व्यक्ति फ्री में आपके blog अकाउंट में लगे हुए टूल्स का इस्तेमाल करने आया है तो विज्ञापन भी तो देखेगा ना, नहीं तो आपको क्या फायदा हुआ। अब मैं इनमें से एक थीम सेलेक्ट कर लेता हूं। तो मैं ये पिक्चर विंडो में ये पहले वाला ही फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेता हूं कि भैया हमें ऐसा फॉर्मेट चाहिए अपने इस नए बने हुए फ्री के ब्लॉगर अकाउंट में और या कह लीजिए वेबसाइट पे, और अप्लाई कर दूंगा और गॉट it पर क्लिक कर दूंगा। अब मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग बताता हूं जो कोई और यूट्यूब के ऊपर ज्ञान देने वाला कि ब्लॉगर से कैसे कमाई करें नहीं बताता है, किसी ने नहीं बताई, और वो ये है कि आपका ये जो ब्लॉगर का नया अकाउंट बन रहा है इसको ज्यादातर लोग जो दूसरे आएंगे, ट्रैफिक आएगा जिसको कहते हैं, जिससे आप कमाई करेंगे, वो मोबाइल पर देखते हैं तो मोबाइल के ऊपर खुलना कैसे है, उसकी सेटिंग क्या है वो तो बताओ, वो कोई बताता ही नहीं, ठीक है। अब वो क्या है देख लो, जो दो मिनट के अंदर होती है। देखिए जहां ये कस्टमाइज के बराबर में एरो है ड्रॉप डाउन का, यहाँ क्लिक करेंगे और क्लिक कर देंगे <laughs> मोबाइल सेटिंग पे, और उसके बाद ये जो मोबाइल वाला है इसको हम यहाँ क्लिक कर देंगे डेस्कटॉप पे। अब आप कहेंगे यार चलानी मोबाइल पर है, क्लिक डेस्कटॉप पे करा रहे हो। वो इसलिए दोस्तों कि हम इसको ये इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं ब्लॉगर साइट के सॉफ्टवेयर को कि ये जिस तरीके से डेस्कटॉप पर खुलती है उसी तरह से मोबाइल पर भी खुलनी चाहिए, ये इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। इसीलिए मोबाइल पर इसको मोबाइल फ्रेंडली बनाने के लिए आपके इस नए ब्लॉगर अकाउंट को ये डेस्कटॉप सेलेक्ट करना है। ओके, यहाँ पर सेव कर देंगे, बस हो गया। अब देखिए लिखा हुआ आ गया अपडेट सक्सेसफुली। अब हम अपने इस नए बने हुए 100% फ्री की वेबसाइट को या blog अकाउंट को कस्टमाइज करेंगे, ज्यादा एनहेंस करेंगे। ओके, उसके लिए कस्टमाइज पर इस बार क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों ये जो लेआउट है यहाँ पर हमने इसलिए सेलेक्ट करना है और सेटिंग करनी है, करनी क्या वो तो बताऊंगा, लेकिन करनी क्यों है ये सुन लीजिए। वो इसलिए क्योंकि हम यहाँ पर अपना ये जो लेआउट है इस तरह से बनाना चाहते हैं कि हम इसको ज़्यादा से ज़्यादा विज्ञापनों से भर देना चाहते हैं, ठीक है। और कहाँ से लाएंगे, एडस्टेरा से और वाइलेक्स से। जो google एडसेंस है वो तो हमें अपनी तरफ से अपनी मर्जी से विज्ञापन नहीं लगाने देता, लेकिन ये दो कॉम्पिटिटर साइटें लगाने देती हैं, तो हम वो लगाएं ताकि पाँच मिनट के अंदर कमाई शुरू हो, ठीक है, और पांच डॉलर होते ही निकाल कर ले जाएं, ठीक है। अब वो उसकी सेटिंग लेआउट में जाके कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर बॉडी लेआउट है एक और एक फुटर लेआउट है, यानी जो आपकी वेबसाइट या अकाउंट बनने वाला है इसके अंदर सबसे ज्यादा विज्ञापन कहाँ डलेंगे, एक तो विज्ञापन यहाँ डलेंगे सबसे ज्यादा, ठीक है, ये रख लेना है। और उसके बाद जो फुटर लेआउट है ये क्या होता है ये मैं आपको भी दिखाऊंगा नीचे ले जाकर। देखिए जहां पर ये सबसे नीचे ये तीन वाला है इसको सेलेक्ट कर लेंगे कि हमें अपने इस साइट में जो सबसे नीचे वाला या फुटर है हिस्सा है, पैर वाला हिस्सा इसका, उसमें तीन विज्ञापन लगाने, ठीक है। तो ये सेटिंग करते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा कमाई हो। अब हम इस अपने नए बने हुए वेबसाइट या blog अकाउंट की चौड़ाई विड्थ डिसाइड करेंगे, सेट करेंगे। वो यहाँ क्लिक करेंगे, ये हम 860 से बढ़ाकर कर देंगे 1130, समझ गए। और जो ये वाला है जिसको कहते हैं राइट साइड बार, ठीक है, इसको हम बढ़ा के कर देंगे 340 ताकि ज्यादा विज्ञापनों की जगह बने, समझ गए। और उसके बाद बस कहीं पर भी बाहर क्लिक कर देंगे, हो गया। और उसके बाद ये जो सेव का एक बटन आपको दिख रहा है यहाँ क्लिक करेंगे, ये हमारी सेटिंग भी सेव हो गई। अब ज्यादा विज्ञापन लगा सकेंगे। अब मैं आपको बताता हूं कि यहां पर मेरे गिफ्ट में दिए हुए 200 टूल्स कैसे लगाने हैं, ठीक है। हम यहां पर एक एक पोस्ट में एक एक टूल लगाएंगे, ओके। अब उसके लिए यहां से बैक पे जाएंगे पहले, उसके बाद न्यू पोस्ट पर क्लिक करेंगे क्योंकि नया अकाउंट है, पहली पोस्ट होने वाली है, ठीक है। यहां पर हम जो मैंने आपको टूल्स गिफ्ट में कर दिए हैं, ओके, 200 से ज्यादा कमाल के यूनिक, उनको एक एक पेज पर एक एक पोस्ट में एक एक टूल लगाएंगे। आप चाहें तो सिर्फ पांच टूल लगा दीजिए, पांच अलग अलग पेजेस बनाकर, या आप चाहें तो 200 के 200। आपकी मेहनत कितनी करना चाहते हैं ये आपने डिसाइड करना है, ठीक है। अब वो यहाँ पर डलेगा, बस यहाँ पर वो कोडिंग यहाँ पर लाकर लगा देनी है जो मैंने आपको दे दी है, और ये ब्लॉगर की साइट या सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली उस कोडिंग को एक unique exclusive copyright free tool में बदल देता है। सबके अलग अलग बनते हैं, ठीक है। वो इसी तरह से मैं आपको गिफ्ट कर रहा हूँ। ये कमाल की चीज़ है, लेकिन ऐसा ही है, आप बेशक चाहें तो 10 अकाउंट अलग अलग बना के एक ही टूल को लाके देख लेना, सभी अकाउंटों में वही टूल अलग अलग फॉर्मेट और कलर में मिलेगा आपको, ठीक है। अब जो मैंने आपको 200 टूल्स गिफ्ट में दे दिए हैं वो कहाँ मिलेंगे, ठीक है, वो मिलेंगे मेरी ही वेबसाइटों पे ऑब्वियसली है, ठीक है। अब उसके लिए मैं आपको अपनी एक पहली वेबसाइट पे लेके चलता हूँ। अब आपके सामने पहली साइट खुली हुई है all free store dot com. इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, क्लिक करते ऐसे ही खुलेगी। laptop और मोबाइल दोनों पर कोई आपको रजिस्ट्रेशन नहीं करना होता है, कहीं जीमेल आईडी नहीं डालनी है, कहीं मोबाइल नंबर नहीं डालना है। मुझे आपकी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए, मुझे आपका डेटा किसी को नहीं बेचना है, समझ गए दोस्तों। मुझे आपसे कुछ भी नहीं चाहिए दोस्तों, मुझे ना आपसे पैसे चाहिए, ना मुझे आपको कभी कुछ बेचना है। मैं आज साढ़े चार सौ वीडियो बना चुका, मैंने आपको आज तक कुछ भी बेचने की कोशिश नहीं की, ना कोई कोर्स, ना कोई एफिलिएट लिंक, ना कुछ और, ठीक है। अब आपको मेरे ये जो फ्री के टूल्स हैं कहाँ दिखेंगे, कहाँ मिलेंगे, जहां लिखा है फ्री प्रोडक्ट्स, यहाँ क्लिक करेंगे, सबसे ऊपर ही डलवा दिए फ्री टूल लिस्ट, यहाँ क्लिक कर देंगे, विज्ञापन आएगा, इसको बंद कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपको फ्री टूल लिस्ट के अंदर यहाँ पर कुछ शब्द लिखे हुए दिख रहे हैं। ये एक है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये चौथा है, ये पांचवा है, ये छठा है। ये बेसिकली अलग-अलग तरह के टूल्स के प्रॉम्प्ट्स हैं जिनको आप कह सकते हैं ऑर्डर्स हैं। अब देखिए आपको समझ कैसे आएगा कि ये, ये जो एक तरह का ऑर्डर है या जो प्रॉम्प्ट है या जो भी है आदेश है, ये कौन से टूल का है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है स्क्रीन रिकॉर्डर, यहाँ लिखा हुआ है टेक्स्ट टू पीडीएफ कन्वर्टर, ठीक है, ये है टेक्स्ट एडिटर, ओके, ये है image compressor, language translator, speed test checker, YouTube thumbnail downloader tool, ठीक है। यानी कि ये इस तरीके से मैंने बनवाए हैं कि एक पेज पे 10 अलग-अलग टूल्स को बनाने के ऑर्डर्स या प्रॉम्प्ट्स हैं। ये क्या मतलब है अभी मैं आपको चल के दिखाऊंगा। इन अलग-अलग तरह के जो ऑर्डर्स या प्रॉम्प्ट्स या आदेश हैं इनको यहां से यहां तक कॉपी करके हम एक और साइट पर जाएंगे जो फ्री की है, वहां पर डाल देंगे और इस पर्टिकुलर आदेश या प्रॉम्प्ट के हिसाब से हमें इस पर्टिकुलर जो यहां पर for example YouTube thumbnail downloader का जो टूल है इसका कोड मिल जाएगा। मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। उस कोड को हम यहां पर आकर पोस्ट कर देंगे और कोडिंग को ये वाली ब्लॉगर की साइट ऑटोमेटिकली एक टूल में बदल देती है। ये फैसिलिटी इसके सॉफ्टवेयर के अंदर है, ठीक है। और अगर आप में से 60 लाख के 60 लाख लोग यही वाला आदेश या प्रॉम्प्ट कॉपी करके ले जाएंगे और चैट जीपीटी पर डालेंगे तो वो सबको अलग-अलग फॉर्मेट में और कलर में यही वाला टूल बनाकर देगी। 60 लाख के 60 लाख लोगों को 60 लाख के 60 लाख अलग यूनिक अलग तरीके के कलर और फॉर्मेट के साथ यही वाला टूल। इसी तरह के 200 टूल हैं, ठीक है। इतने ज्यादा टूल्स हैं और इतने ज्यादा काम के हैं और प्रैक्टिकल हैं कि 200 से ज्यादा मुल्कों के अंदर आपका ये जो ब्लॉगर अकाउंट है जब देखा जाएगा, ठीक है, तो किसी ना किसी व्यक्ति को आपका इन 200 में से किसी ना किसी टूल की आवश्यकता होगी ही और उस टूल का इस्तेमाल करने के लिए वो आपके इस ब्लॉगर अकाउंट में आएगा। अब आप ऐसा कोई आर्टिकल कैसे लिख देंगे जो 200 मुल्कों में रहने वाले लोग पढ़ सकें, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा आप अंग्रेजी में लिख लेंगे और कितने आर्टिकल लिख लेंगे। ये जो टूल्स मैंने आपको दे दिए, अब मैं आपको इनका इस्तेमाल करना सिखाऊंगा कि कैसे आपके ब्लॉग पोस्ट पर डालेंगे। वो आपको प्रैक्टिकली अभी दो मिनट में क्लियर हो जाएगा। बहुत ही आसान कॉपी पेस्ट का प्रोसेस है। लेकिन मैं आपको सिर्फ ये समझाना चाह रहा था कि ये प्रैक्टिकल तरीका है दोस्तों कमाई करने का। आपका ये जो ब्लॉगर का अकाउंट है इसके ऊपर लोग क्यों आएंगे, किसी के पास कहां समय है यार, ठीक है। और क्यों आएंगे? क्योंकि इन टूल्स का वो फ्री में इस्तेमाल करना चाहते हैं। और ये 200 के 200 टूल आपके एक ही ब्लॉगर अकाउंट के ऊपर 200 पेजेस के अंदर डले हुए हैं। आप चाहो तो सिर्फ 10 टूल लगा लो, लेकिन अगर 200 लगा लेंगे तो ऑब्वियसली फिर आपके पास ट्रैफिक ज्यादा आएगा। फिर यहाँ चारों तरफ मैं विज्ञापनों से भरना सिखा दूंगा अभी आपको, जो google एडसेंस के कॉम्पिटिटर कंपनियां हैं एडस्टेरा और वाइलिक्स, ठीक है। और वो विज्ञापन दो मिनट के अंदर यहीं लग जाएंगे, इंतजार नहीं करना है अप्रूवल का google एडसेंस का, वो खत्म हो गया किस्सा, ओके। और पहले ही पांच मिनट के अंदर आपका अगर ट्रैफिक यहाँ पर आता है तो वो आपको कमा कर भी देंगे वो विज्ञापन, अगर उन पे व्यूज आते हैं। वो आएंगे, जब कोई टूल पर आएगा तो ये विज्ञापन पर भी आएगा, समझ गए। अब मैं आपको यहाँ से किसी एक टूल को कॉपी करके यहाँ पर लगा कर दिखाता हूँ। अब देखिए मैं ये वाला एक टूल कॉपी करता हूँ, इमेज रिसाइजर, ये बहुत चलता है, इसकी बहुत ज्यादा आवश्यकता है। ये कॉपी कर लिया। अब मैं जाऊंगा चैट जीपीटी पर। अब जिनको नहीं पता बता दूं, मैंने इस साइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। मैंने जो आपको ये अलग-अलग टूल्स के प्रॉम्प्ट्स या आदेश दिए हैं, प्रॉम्प्ट क्या होता है? बेसिकली इसका मतलब होता है ऑर्डर या आदेश। ये जो चैट जीपीटी है, जिनको पता है उनको पता है, जिनको नहीं पता है वो ये है कि ये एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से चलने वाली दुनिया की साइट है जिसने पूरी दुनिया में तहलका मचा रखा है। फ्री में आप मेरे दिए हुए अलग-अलग टूल्स के आदेशों या प्रॉम्प्ट्स या ऑर्डर को यहाँ डालकर उन टूल्स के एक्चुअल कोडिंग निकाल के ले जा सकते हैं और वो फिर टूल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर साइन अप करेंगे जिनका पहले नहीं हो रखा है। यहाँ पर आप आ जाएंगे जहां लिखा है कंटिन्यू विद google. ऐसा करते ही ये साइट आपको आपके laptop या मोबाइल फ़ोन के उस सेक्शन में ले जाएगी जहां आपकी कोई जीमेल आईडीज डली होती हैं, दो चार पाँच दस जितने भी हैं, उनमें से जिससे रजिस्ट्रेशन करना है इस साइट पर वो क्लिक कर दो। ये आपकी जो जीमेल आईडी बनाते हुए आपने नाम डाला था google के ऊपर, वो आपको यहाँ दिखा देगा। आपने कोई और नाम रखना रख लो, हालांकि कोई अर्थ नहीं है इसका। बर्थडे पूछ लेता है, यहाँ पर कुछ भी डाल सकते हैं।
सबसे पहले आपने अपने डेट ऑफ बर्थ का मंथ डाल देना है, फिर आपने डेट डाल देनी है और उसके बाद आपने साल चुन लेना है, ठीक है। कंटिन्यू। आगे आपने अपना एक मोबाइल नंबर डाल देना, इस पर ये ओटीपी भेजता है। अब नीचे आपसे पूछ रहा है कि आपको जो ओटीपी चाहिए वो whatsapp पे चाहिए या एसएमएस से चाहिए। अगर whatsapp से चाहिए तो यस कर देना, नहीं तो नो कर देना, ऑटोमेटिकली एसएमएस करता है फिर। तो मैंने नो कर दिया, भैया मुझे एसएमएस कर दो, सेंड विया एसएमएस खुद ही पूछ लिया, ये आपको भेज देगा। यहाँ आपने डाल देना है, कुछ क्लिक नहीं करना है, छह डिजिट का ओटीपी अपने आप ले लेगा, बस खत्म, फ्री में रजिस्ट्रेशन हो गया। हो सकता है आपके सामने इस तरह की विंडो खुले, आप बस नेक्स्ट पर क्लिक कर देना और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना और डन पर क्लिक कर देना, बस खत्म, खुल गई साइट। ओके, अब ये चैट जीपीटी साइट है, आपने बहुत बार मेरे वीडियोस में देखी होगी। मैं इनका इस्तेमाल इसलिए करता हूं क्योंकि इस साइट के जरिए कोई ना कोई काम करके आगे, जो मैं आज आपको ब्लॉगर पर अकाउंट बनाकर और यहाँ पर टूल्स डालकर नए अकाउंट में कमाई करना सिखाने जा रहा हूँ, चैट जीपीटी उसके लिए मेरे दिए हुए साइट के ऊपर जो अलग-अलग टूल्स के आदेश हैं उनके हिसाब से आपको टूल बनाकर देती है। ठीक है, ये जो सर्च का बार है बस यहाँ पर आपने वो पेस्ट कर देना है, मेरा एक एक आपको अलग-अलग टूल का दिया हुआ आदेश। अब दोस्तों मैंने ये जो आपको ये जो आदेश दिलवाया है यहाँ पर लिखवा कर मेरे स्टाफ ने डाला है, जो है इमेज रिसाइजर, यानी कि किसी भी इमेज का साइज बदलने का टूल। ओके, मैं आपको दिखाऊंगा अभी कैसे बनता है। ये हमने इतना लंबा चौड़ा क्यों लिखवाया है, क्योंकि देखिए दोस्तों ये एक तरह का सुपर कंप्यूटर है चैट जीपीटी। दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति एलन मस्क ने यह बनाकर सारी दुनिया के लोगों के मोबाइल फोन के जरिए सुपर कंप्यूटर की कमांड उनके हाथ में दे दी है। लेकिन ये कमांड देनी भी तो आनी चाहिए। अगर हम यहाँ पर सिर्फ ये लिख देंगे इमेज रिसाइजर टूल बनाओ, तो ये क्या बनाएगा वो भी बनाकर दिखाऊंगा आपको क्या बनता है, लेकिन कमांड देनी भी तो आनी चाहिए। अगर आप किसी भी चीज का इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो कंप्यूटर है या जो भी है, कमांड ठीक नहीं दी तो वो फिर आपको चीजें अलग निकाल कर देगा जो यूजलेस होंगी। तो ये कमांड ठीक है टेक्निकल। यहाँ क्लिक करेंगे तो ये टूल का जो ये इमेज रिसाइजर है उसकी ये कोडिंग इसने लिखनी शुरू कर दी। अब देखिए दोस्तों, इस साइट ने फ्री में आपके लिए ये जो इमेज रिसाइजर का टूल है उसकी कोडिंग बनाकर दे दी, क्योंकि हमने जो इसको कमांड दी वो ठीक कमांड थी। ओके, अब आपके पास हो सकता है कि जब आप इसको यहाँ पर इस्तेमाल करें इस साइट पर मेरे दिए हुए अलग-अलग टूल्स के प्रॉम्प्ट्स को या ऑर्डर्स को, तो हो सकता है कि आपको एक ही सेक्शन के अंदर सारी कोडिंग मिल जाए ऊपर से नीचे तक। ठीक है, और हो सकता है कि आपको इस तरह के दो अलग-अलग सेक्शंस दिखें। एक सेक्शन देखिए यहाँ खत्म हो गया, फिर ऐसा ही एक काला सा सेक्शन इसके <laughs> नीचे एक और खुलेगा, और फिर हो सकता है तीन भी दिखें जिसके अंदर ऐसा ही एक सेक्शन फिर नीचे तीसरा भी खुलेगा। अब होता क्या है दोस्तों कि जब भी कोई भी नया ऑनलाइन टूल बनता है तो वो तीन कंप्यूटर लैंग्वेजेस के जरिए बनता है। एक होती है एचटीएमएल, एक होती है सीएसएस एक होती है जावास्क्रिप्ट जिसको बोलते हैं जेएस, ठीक है। ये इसने बाई चांस इस पर्टिकुलर टूल के केस में एक ही सेक्शन के अंदर तीनों कंप्यूटर लैंग्वेजेस को मिलाकर आपको एक कोडिंग दे दी है। ओके, अच्छा ये रहेगा कि जब भी आप किसी भी मेरे दिए हुए टूल को यहाँ से उसके प्रॉम्प्ट को या आदेश को कॉपी करके यहाँ चैट जीपीटी पर डालें तो ये जो रीजनरेट का बटन आया है इसे दो तीन बार क्लिक करें। उससे क्या होता है कि ये जो कंप्यूटर मानव है या जो सुपर कंप्यूटर है ये आपकी दी हुई कमांड को या प्रॉम्प्ट को दूसरी बार में या तीसरी बार में जब हम इसको रीजनरेट कहते हैं तो बेहतर टूल बनाकर देता है। ठीक है, ये तकरीबन तकरीबन करीब करीब मानव जितना ही सेंसिटिव एक तरह का सुपर कंप्यूटर है जो आपके हाथ में फ्री में आ गया। ओके, अब अगर एक ही सेक्शन मिलता है फिर तो बहुत आसान है, लेकिन अगर एक से तीन मिले या दो मिले तो अब वो कैसे करना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ठीक है, लेकिन पहले मैं आपको एक ही सेक्शन को कैसे निकाल कर ले जाना है कॉपी कोड करके। यहां से ये जो कोड बन गया हमारा, इसको हमने ये भी तो देखना है कि ये क्या किसी वाकई में इस तरह के टूल का, जिसे कहते हैं इमेज रिसाइजर के किसी टूल का, ऑनलाइन टूल का कोई कोड भी है या मजाक है। अब आपको कैसे पता चलेगा, ये तो कोडिंग है। अब वो आपको पता कैसे चलेगा, एक मेरा ही एक अपना खुद का मेरे स्टाफ के द्वारा बनाया है एक ऑनलाइन टूल है जो मेरी साइट के ऊपर है। ये कोड हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे और उसके बाद मेरे उस साइट पर जाकर उस टूल के अंदर डालकर इस कोडिंग को, वो मेरा टूल इस कोडिंग को ये बना देगा कि इस कोडिंग से बनता क्या है, यानी क्या बना। ठीक है, वो चल के मैं आपको अपनी ही एक साइट पर दिखाता हूं। ये मैंने अपनी इस दूसरी वेबसाइट पर डाल रखा है, इसका नाम है एजुफ्रीबी डॉट कॉम। चिंता मत कीजिए, मुझे पता है कुछ दिन पहले ये डाउन थी, हो सकता है फिर से डाउन हो जाए। ठीक है, तो इसलिए मैंने जो पहली वाली साइट थी ऑल फ्री स्टोर, उसके ऊपर भी वो वाला टूल डाल रखा है, उसका नाम भी है एच टी एम एल व्यूअर। ठीक है, और यहाँ पर एजुफ्रीबी के ऊपर भी उसी सेक्शन में, टूल सेक्शन में है एच टी एम एल व्यूअर, दोनों जगह डाल रखे हैं, दोनों जगह प्रॉम्प्ट्स हैं अलग-अलग आदेशों के, और दोनों जगह ये चेक करने वाले टूल्स भी हैं एच टी एम एल वगैरह की आपकी जो कोडिंग हुई वो उससे बना क्या। तो ये देखिए वो टूल है मेरा, यहाँ पर कोडिंग लगा दो, ये बटन पर क्लिक कर दो तो यहाँ पर वो टूल आपको दिखा देता है कि क्या वाकई में कोडिंग का कोई टूल बनता भी है कि यह एक नौटंकी है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर वो पेस्ट कर दिया और उसके बाद रन पर क्लिक किया तो देखिए ये आया इमेज रिसाइजर। ये जो कोडिंग थी ये आई थी चैट जीपीटी से और इस कोडिंग को लिखवाया था मेरे दिए हुए आदेश या प्रॉम्प्ट के जरिए। ठीक है, अब ये इमेज रिसाइजर आ गया। यहाँ से चूज फाइल करके कोई भी व्यक्ति मोबाइल पे या laptop पर या डेस्कटॉप पर फाइल या फोटो या इमेज अपलोड कर देगा और उसके बाद उसकी विड्थ और हाइट यहाँ से एडजस्ट कर लेगा। रिसाइज पर क्लिक करेगा तो वो इमेज रिसाइज हो जाएगी। अब ये वाकई में टूल काम भी करता है कि नहीं, ठीक है, इसके लिए प्रैक्टिकली इसको चलाकर देख लेते हैं। मैं इसको क्लिक करता हूँ, ये देखिए कि इमेज है, ठीक है, ये आ गई यहाँ पर। ओके, अब मैं इसकी विड्थ बदल देता हूँ। मैंने ये विड्थ रख ली इसकी और हाइट रख ली। अब आप में से जिन लोगों को ये समझ नहीं आ रहा है कि विड्थ और हाइट क्या होती है किसी भी इमेज की, तो आप इसकी चिंता मत कीजिए। ये जो मैंने 200 के 200 टूल की यहाँ पर लिस्ट डलवा रखी है, ये एक्चुअली क्या काम करते हैं, कैसे काम करते हैं, ये आपको जानना जरूरी नहीं है, दस पेज हैं, ओके। आपने तो बस इनको यहाँ से कमांड को निकाल लेना है चैट जीपीटी से, मैंने आपको जैसे दिखाया, इसका कोड लिखवा लेना है और उसके बाद यहाँ आकर देख लेना है कि क्या बना हो सकता है सौ में या हजार में एक केस में मेरे बताए हुए तरीके से भी जो यहाँ पर टूल निकल कर आए बनकर वो वाकई में कोई मजाक हो, हो सकता है, लेकिन मैंने पूरा अच्छी तरह से चेक करवा के ये प्रॉम्प्ट्स वगैरह डलवाए हैं कि ठीक ही निकलेगा। अब रिसाइज इमेज पर क्लिक करके देखते हैं क्या वाकई में रिसाइज हुई है। ये देखिए कर दी इसने रिसाइज, ये वही वाली इमेज थी और फुल स्क्रीन पर क्लिक करके हम इसे पूरा भी देख सकते हैं, देखिए, और डाउनलोड भी कर सकते हैं। यानी जो व्यक्ति आपके ब्लॉगर अकाउंट पर आएगा और ये वाला टूल वहां पर देखेगा, ठीक है, वो इस टूल का इस्तेमाल कर कर किसी भी इमेज को रिसाइज कर सकेगा और डाउनलोड करके ले जा सकेगा फोर के क्वालिटी के अंदर। इसकी जरूरत किसको होती है? जिनको किसी भी फोटो या इमेज को उसका साइज छोटा या बड़ा करना होता है। आप समझ गए? तो ये है एक टूल, ऐसे एक सौ निन्यानवे और हैं जो मैंने यहाँ पर उनके आदेश डलवा दिए हैं, प्रॉम्प्ट्स डलवा दिए हैं। यहाँ से निकालो, चैट जीपीटी के अंदर जाकर जब आप दूसरा आदेश देंगे इसको, ये तो पहला था, तो आपने न्यू चैट पर क्लिक करना है और उसके बाद ये वो हट जाएगा और यहाँ पर आपने दूसरा आदेश डाल देना है। यहाँ क्लिक करेंगे, फिर उसकी कोडिंग निकाल लेनी है, फिर यहाँ आकर मेरे इस टूल पर आ जाना है, इसका ये नाम है H T M L C S S J S preview, यहाँ पर आपने पेस्ट कर देना है और उसके बाद यहाँ क्लिक करेंगे, ये वो टूल बनाकर दिखा देगा। अब दोस्तों अगर एक सेक्शन ना हो के दो या तीन सेक्शंस होते हैं, ठीक है, तो उनकी सेटिंग आपने कैसे करनी है, मेरे ही इस टूल के ऊपर आकर, जिसके अंदर आप कोडिंग लगाकर ये देख सकते हैं कि टूल बना तो क्या बना, ठीक है। तो अगर इस तरह के दो या तीन सेक्शंस होते हैं अलग-अलग कंप्यूटर लैंग्वेजेस के, तो उसकी सेटिंग कैसे करते हैं, इसकी डिटेल्ड जानकारी मैंने एक पुराने वीडियो में दे रखी है, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसमें जाकर आप फॉलो कर लेना, ठीक है। मैंने उसका थोड़ा सा हिस्सा अभी चला दिया है उस वीडियो के उस हिस्से का जिसके अंदर मैंने ये सिखाया हुआ है। अब मैं यहाँ सिखाऊंगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा, ओके। और जो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है वो स्पेसिफिकली उस वीडियो में वहीं तक का है जहां पर मैंने ये पर्टिकुलर प्रोसेस सिखाया हुआ है। अब मैं आपको ये दिखाता हूं। चलिए, अगर मैं अपना जो मैंने आपको ये जो टूल अभी निकाल कर दिया वो ये वाला था, ठीक है, इमेज रिसाइजर। अगर ये मैं अपना प्रॉम्प्ट या आदेश या ऑर्डर जो मैंने लिखवाया है यहाँ पर, जो सिर्फ मैं ही दे सकता हूं पूरे यूट्यूब पर या पूरे इंटरनेट पर, है ही नहीं, कहीं दिखा दो है तो मान जाऊंगा, ठीक है। अगर मैं ये नहीं डलवाता, वैसे ही चैट जीपीटी ले जाकर यहाँ पर कहता इमेज रिसाइजर टूल बनाकर दे दो, तो क्या होता, चलिए वो भी देख लेते हैं। चलिए इससे पहले मैं लिख देता मेक अ वेरी ग्रेट। एक आम आदमी तो यही लिखता ना, उसको वो भाषा थोड़ी आती है जो मेरे स्टाफ ने लिखी है टेक्निकल, ये वाली भाषा थोड़ी आती है, ठीक है, वो तो ऐसा ही लिखता और दूसरे यूट्यूबर्स को भी वो भाषा नहीं आती, तो ऑब्वियसली वो भी कुछ ऐसा ही बताते हैं आपको। ओके, तो ये यहाँ क्लिक होता तो ये कोडिंग फिर भी करता है, ये सुपर कंप्यूटर कोडिंग फिर भी करता है। अब आप ये देखो कि पहली चीज तो इसने क्या कोडिंग करी, ये क्या बना, ठीक है, ये देखते हैं कॉपी कोड, और उसके बाद उसी मेरे टूल पर चलते हैं, ठीक है, जो पहले वाला मेरा परफेक्ट टूल बनाने वाला प्रॉम्प्ट या आदेश था, ठीक है, वो तो ये था, इसको हटा देते हैं यहाँ से और उसकी जगह ये नया बना हुआ लगा देते हैं, ये पेस्ट कर दिया, ठीक है, ये अभी पुराना ही दिख रहा है, ठीक है। अब मैं रन पर क्लिक करता हूं तो देखिए ये बना। अब ये कोई टूल है क्या, आप बताइए। अब ये कैसे बना, क्योंकि मैंने लिखा था make a very great image resizer tool. अब, अब आप समझे कोडिंग फिर भी लिखी है इसने, लेकिन जो मैंने इसका वो बनवाया है आदेश या प्रॉम्प्ट, जिसको कहते हैं टेक्निकली प्रॉम्प्ट, ठीक है, ऑर्डर कह लीजिए, वो ये था। तो ये डालने से माल बनता है, जिसे देखने के लिए लोग आते हैं 200 मुल्कों से आपके इस ब्लॉगर अकाउंट के ऊपर, ठीक है। अब मैंने जो असली वाला आदेश डालकर, असली वाली कोडिंग लिखाकर, असली वाला टूल बनाया था, अब उसकी कोडिंग को मैं कॉपी करके यहां डालूंगा, ठीक है, और उसके बाद वो वाला मेरा टूल यहां आ जाएगा। लेकिन यहां पर टूल की कोडिंग डालने से पहले हमें ये जो पेंसिल वाला आइकन है इसके ड्रॉप डाउन पर क्लिक करना है और एच टी एम एल व्यू पर क्लिक कर देना है, ओके। और उसके बाद ये जो लिखा हुआ है इसे हटाना है। अब ऐसा क्यों करना है ये मेरे टेक्निकल स्टाफ ने बताया, आप बस करते चले जाइए, ठीक है। ये और कोई नहीं बताएगा, किसी और वीडियो पर यूट्यूब पर कहीं पर नहीं है, क्योंकि वो यूट्यूबर को ये आता ही नहीं ये सब कुछ करना है, ठीक है। अब हमारा जो वर्किंग टूल की जो रियल में काम कर रहा था उसकी जो कोडिंग थी, ओके, जो चैट जीपीटी ने बनाकर दी थी मेरे दिए हुए प्रॉम्प्ट या ऑर्डर के कारण, वो उस कोडिंग को यहाँ पेस्ट कर देंगे। ये आ गई। अब क्या करना है आगे, वो देखिए, अब यहाँ पर भी तो ये कोडिंग ही दिख रही है, अभी टूल कहाँ दिख रहा है, ठीक है। अब ये कोडिंग को टूल में ये ब्लॉगर का ही सॉफ्टवेयर बदल देता है, वो कैसे देख लीजिए। अब ये देखने में कैसा लगता है ये प्रीव्यू पे जाकर आप देख सकते हैं, ये बन गया, ये देखिए बन गया, ये एक पेज बन गया आपके इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट के अंदर, जिसके अंदर ये आपके इस ब्लॉगर अकाउंट का नाम है नए बने हुए, ये डेट लिखी हुई है आज जब मैं ये आपके लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये है इमेज रिसाइजर, ठीक है, बिल्कुल वही चीज है। कोई भी व्यक्ति रिसाइज करके फिर यहाँ से उसको निकाल कर ले जा सकता है। यहाँ कोई व्यक्ति कमेंट भी कर सकता है, हाँ जी बहुत बढ़िया है, बहुत मजा आ गया, फर्स्ट क्लास है, ओके। और ये जो बराबर में जो स्पेस आप देख रहे हैं, यहाँ पर हम विज्ञापन भर देंगे। ये जो फ्री का टूल है इसे इस्तेमाल कर लो, और वो जब इस्तेमाल करेगा तो यहीं पर रहेगा आपके ब्लॉगर अकाउंट पर, ज्यादा टाइम स्पेंड करेगा, आपको वॉच टाइम मिलेगा, और साथ में ये जो विज्ञापन देख रहा है वो, ठीक है, इनको देखने के पैसे वो विज्ञापन जिस कंपनी ने डाले हैं, जो एडस्टेरा और वाइलेक्स है, ठीक है, जो google एडसेंस के कॉम्पिटिटर है, वो देंगे, और सिर्फ पांच डॉलर निकालने पर, और पांच मिनट के अंदर आपको पैसा आना शुरू हो जाता है, और पांच डॉलर होते ही निकाल लो शाम तक या अगले दिन तक। ये हो गया पहला टूल, एक पेज बन गया आपके नए ब्लॉगर अकाउंट का। अब इसी तरीके से आपने दो पेज, पाँच पेज, दस पेज या दो सौ पेज, मेरे इन अलग अलग ऑर्डर्स का इस्तेमाल कर कर उनसे टूल्स बनवाकर अपने नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट में डालकर अलग अलग पेजेस बना लेने, ठीक है। अब ये तो प्रीव्यू था। अब मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको पैसा कमाने वाला तरीका बता दूं, फिर दो चार पांच और पेज ऐड कर कर भी दिखाऊंगा, आप चिंता मत कीजिए। सबसे पहले तो हम यहाँ पर विज्ञापन भर देते हैं। अब उसके लिए मैं आपको google एडसेंस के पहले कॉम्पिटिटर साइट पर लेकर जाऊंगा, वो भी अमेरिका में ही काम करती है, उसका नाम है वाइलिक्स, ठीक है। फ्री में वहां पर रजिस्ट्रेशन कर लेंगे और वहां से हमें ये फैसिलिटी मिलती है कि वहां पर जो विज्ञापन डले हुए हैं उनको अभी दो मिनट के अंदर निकालेंगे और यहाँ लगा देंगे और दो मिनट के अंदर कमाई शुरू। ओके, google एडसेंस पर अब हमें भरोसा रखकर उनकी वेट नहीं करनी है कि वो कब आपके इस ब्लॉगर अकाउंट को अप्रूव करेंगे और फिर उनके बहुत सारे नखरे होते हैं कि इतना ट्रैफिक चाहिए उसके बाद विज्ञापन लगाएंगे। यहाँ कुछ नहीं है ऐसा, तो वाइलिक्स पर लेकर चलता हूँ। अब आपके सामने ये वाइलिक्स की साइट खुली हुई है, इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। ऐसे ही आपके laptop, डेस्कटॉप और मोबाइल फ़ोन पर डेस्कटॉप मोड में खुल जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर दो मिनट में रजिस्ट्रेशन करके यहाँ से विज्ञापन निकालते हैं। अब देखिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है earn big bucks with us, ठीक है, यानी कि google एडसेंस को टक्कर देने के लिए ये आ चुके हैं। और यहाँ पर कैसे कैसी कंपनी एडवर्टाइज करती हैं, google खुद भी इसी पर ऐड करता है, बताइए। उसका google एडसेंस है, सिटी बैंक है, ईबे है, गुसी है, मतलब सैकड़ों हजारों कंपनियां हैं, समझ गए। अब यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, देखिए जहां लिखा है क्रिएट अकाउंट क्लिक कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है डेली पेमेंट्स, ठीक है, और पांच डॉलर्स का पे आउट है। google एडसेंस पर डेली पेमेंट्स का कोई सिस्टम नहीं है, महीने में एक बार करते हैं वो, और कम से कम सौ डॉलर पूरे होने पे करते हैं। लेकिन यहाँ पर पांच डॉलर। मैं आपको google एडसेंस भी आपके इस नए बने हुए अकाउंट में लगाना सिखाऊंगा, आप चिंता मत कीजिए। लेकिन मैं ये आपको इसलिए दिखा रहा हूँ वाइलिक्स क्योंकि नया प्लेटफॉर्म आया है, इससे जल्दी कमाई होती है, तो ये भी लगा देते हैं, सारे लगा देते हैं। अब बस यहाँ पर आपने मिस्टर मिस लिख देना है, अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम लिख देना है, अपना एक जीमेल आईडी डाल देना है, ठीक है। मैं भर देता हूँ। उसके बाद क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करेंगे, रजिस्ट्रेशन हो गया, क्लोज कर दिया। अब अपनी ईमेल खोल लेंगे जो यहाँ डाली थी, उस पर एक वेरिफिकेशन लिंक आया हुआ है। अब देखिए यहाँ पर वेरिफिकेशन का प्रोसेस अलग होता है। सबसे पहले इस एक्टिवेशन लिंक पर क्लिक करेंगे और उसके बाद हमें लॉगिन करते हुए अपनी जीमेल आईडी डालनी है, ये दोबारा से हमें दिखा देगा। और उसके बाद ये पासवर्ड भी खुद ही देता है। आपका जो अकाउंट नया बना है उसका आईडी है, इसको आप कहीं नोट करके रख लेना है, समझ गए। तो मैं पहले इस पर क्लिक करूंगा और फिर ये लॉगिन की जीमेल आईडी और पासवर्ड जो ये खुद बना के देता है, हमें अपना पासवर्ड बनाकर नहीं रखना होता है, ये बस डालकर यहाँ पर हम वेरिफिकेशन करेंगे। अब वो जीमेल आईडी में ले आता हूँ, ये पासवर्ड भी आ गया। अब लॉगिन, अब लिखा हुआ आ गया आपका अकाउंट सक्सेसफुली एक्टिवेट हो चुका है। एक दो और स्टेप्स हैं, ये जो बॉक्स है यहाँ क्लिक करना है, कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। अब आपने अपना फुल नेम, अपना एड्रेस जो आधार कार्ड पर है, क्योंकि आप यहाँ से पैसे लेने वाले हैं दोस्तों, जैसे google एडसेंस से पैसे आते हैं वो आपको रो पीट के पैसे देते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको डेली पैसा मिलता है और पांच मिनट के अंदर नया अकाउंट बनाते ही ब्लॉगर के ऊपर आपके कमाई शुरू हो जाती है। विज्ञापन आप निकाल कर यहाँ से खुद ले जाकर अपने ब्लॉगर अकाउंट में डाल सकते हैं और जितना मर्जी उसे भर सकते हैं, <laughs> ठीक है, यही तो फायदा है। ओके, नहीं तो google एडसेंस से क्या आप कहीं से विज्ञापन निकाल कर अपने किसी भी जगह पर डाल सकते हैं? जी नहीं, ये google एडसेंस खुद डिसाइड करता है। लेकिन यहाँ पर हम बस रजिस्ट्रेशन पूरा करते ही वाइलेक्स की इस साइट से जितने भी विज्ञापन अलग अलग कैटेगरी के हैं, जो महंगे वाले हैं अलग अलग साइजों के हैं, निकालेंगे और अपने इस नए बने हुए जो हमारा नया ये ब्लॉगर अकाउंट है, यहाँ आसपास सब भर देंगे। ये जो हमारा टूल है उसके आसपास। ओके, अब यहाँ पर जो डिटेल्स हैं आपने कैसे डालनी है, अगर इंडिविजुअल लिखा हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, अगर कंपनी लिखा हुआ है तो आप इंडिविजुअली सेलेक्ट करना, यहाँ अपना पूरा नाम डाल देना, एड्रेस डाल देना, जिप कोड, अपना राज्य सेलेक्ट कर लेना और कंट्री आपको दिखेगा तो नहीं तो आप ड्रॉप डाउन से ले लेना। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अपना एक पर्सनल मोबाइल नंबर डाल देंगे, इस पर कोई भी ओटीपी वगैरह नहीं आता है, ठीक है। उसके बाद ये जो भी कह रहा है स्काइप वगैरह है, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, इसको नो ही रहने देंगे। प्रिफर्ड लैंग्वेज आप बदल सकते हैं, ठीक है, नेपाली भी है, भारत की ही कितनी सारी भाषाएं हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं इंग्लिश ही रख लेता हूँ, मेरे को ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है, आप किसी भी भाषा में कर सकते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर बहुत सारे पेमेंट मेथड है जिनके जरिए पैसा आपके भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में पहुंचता है। सबसे ऊपर वाले पर क्लिक कर देना है। ये अभी बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप चिंता मत कीजिए। आपने जिस जीमेल आईडी से इस वाइलेक्स नाम की इस साइट के ऊपर रजिस्ट्रेशन किया था, बस वही जीमेल आईडी यहाँ डाल देना है। जो पेपाल का एक छोटा सा दो मिनट के अंदर अकाउंट बनता है जिसके जरिए पैसा आपके भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में पहुंचता है, वो अभी बनाने की आवश्यकता नहीं है। पांच डॉलर हो जाए तो बना देना, आगे चलकर दिखाऊंगा भी, ठीक है। ये जो मिनिमम अमाउंट क्या रिसीव करनी है ये आप ही डिसाइड कर सकते हैं। पांच डॉलर कर दिया, ठीक है। अगर आप ये चाहते हैं नहीं जी हमें तो पांच सौ डॉलर या पच्चीस डॉलर होने पे चाहिए, तो आप ऐसा क्यों रखेंगे। जैसे ही पांच डॉलर हो निकाल लो, एक दिन में पांच बार, अगर पांच पांच डॉलर हो गए तो ये एक दिन में पांच बार आपको पैसा भेज देगा, ठीक है। ये जीमेल आईडी वही डाल देना जिससे रजिस्ट्रेशन इस साइट पर किया है, ओके। पेपाल जीमेल आईडी अभी फिलहाल बनाने की आवश्यकता नहीं है, मैं बार बार कह रहा हूं। ये तब करना जब पांच डॉलर कम से कम कमाई हो जाए, वो दिखती है यहाँ पर। जब आपका ये जो ब्लॉगर का अकाउंट है उससे आप इस वाइलेक्स के जरिए पांच डॉलर कमा लेंगे तो एक जगह दिखेंगे, तब बना लेना। आगे चलकर बताऊंगा इसी वीडियो में कि ये कैसे बनता है, अभी झंझट में मत पड़ो। अब आप में किसी के दिमाग में आ सकता है यार ये जो जीमेल आईडी हमने डाल दी ये अभी तो बना नहीं पेपाल का अकाउंट, तो ये कैसे डाल दी, तो इसी जीमेल आईडी से बना लेंगे ना यार बाद में, ये तो आप ही की पर्सनल जीमेल आईडी है, किसी और की तो हो नहीं सकती, <laughs> और ठीक है ना। तो बस ये तो एक्सक्लूसिवली आप ही की है, तो कभी भी बना लेंगे जब पांच डॉलर हो गए पेपाल का अकाउंट, ठीक है। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया और उसके बाद बस क्लोज पर क्लिक कर देंगे। अब इस साइट के ऊपर आपको अपनी कमाई दिखेगी यहाँ पर, जब पांच डॉलर हो जाए तो बस फिर वो काम कर देना जो मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले। अभी क्यों ज्यादा अपना काम बढ़ाएं, ओके। अब यहाँ पर हम अपना विज्ञापन निकालेंगे। वाइलेक्स नाम की इस साइट के ऊपर विज्ञापन डले हुए हैं कंपनियों के द्वारा। हम डिसाइड करेंगे कि कौन सा विज्ञापन निकाल कर ले जाना है, कौन से साइज का, और फिर हमने अपने नए बने हुए इस ब्लॉगर अकाउंट में जो हमने ये टूल लगाया इसके आसपास लगाने हैं भर भर के, ठीक है, वो हम खुद डिसाइड करेंगे, ओके। वो कहाँ दिखते हैं देख लो, देखिए जहाँ लिखा है एड टैक्स, यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ विज्ञापन दिखते हैं। अब हम यहाँ पर नीचे आ जाएंगे। अब यहाँ पर सबसे पहले है बैनर एड, टैग को भूल जाइए। बैनर एड का मतलब एडवर्टीजमेंट, बैनर विज्ञापन, यानी जो आपके इस ब्लॉगर अकाउंट में सबसे ऊपर या साइड में या जहां पर भी दिखेंगे। बैनर का मतलब तो बैनर टाइप यानी बहुत बड़ा, ठीक है। अब यहाँ पर इसकी सेटिंग करनी है पहले। गेट एड पर क्लिक करते ही जितने भी बैनर विज्ञापन अलग अलग छोटी बड़ी कंपनियों ने डाल रखे हैं, वो दिखेंगे, उसमें से निकाल निकाल के लगा लेंगे। तो अब उसकी हम सेटिंग करेंगे यहाँ पर, जहाँ लिखा है वेबसाइट टाइप, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे नॉन एडल्ट, ये क्लिक करना है, ठीक है। फिर फॉर्मेट, फॉर्मेट बदलना है दोस्तों, सात सौ अट्ठाईस बाई नब्बे वाला लेना है। अब ऐसा क्यों है, मेरे स्टाफ ने रिसर्च की है, पहले वाला छोड़ दिया तो विज्ञापन ठीक नहीं आएगा, पैसे नहीं आएंगे। ये जो इतनी बारीकी की गई है दोस्तों, अगर आप ये खुद करते तो आपको एक महीना लग जाता। सिर्फ इसकी नहीं बात कर रहा हूं, अभी तक जितना भी डिटेल आपको बताई है इस वीडियो में और आगे जो बताऊंगा, अगर आप वो सब खुद रिसर्च करते तो एक महीना लगता। मेरे ट्रेंड स्टाफ को एक महीना लग गया रोज आठ घंटे काम करके। तो ये आपका समय बचाया है। और ये एक तरह का आपका मैं कोर्स करा रहा हूँ फ्री का, ब्लॉगर से कमाई करने का सिर्फ एक ही तरीका जो मेरे इस यूट्यूब वीडियो में आपको दिख रहा है, ये ऐसा और कहीं नहीं है, ठीक है। जो पेड कोर्सेज बना बना के लोग बेच रहे हैं ब्लॉगर से कमाई करने के, दो दो पाँच पाँच दस दस हजार के, उनमें भी इतनी डिटेलिंग नहीं है जितनी मैं आज के इस फ्री के वीडियो में आपको देने जा रहा हूं और दे रहा हूं, और आपको टूल्स दो सौ से ज्यादा एक्सक्लूसिव फ्री में दे दिए, ठीक है दोस्तों। ऐसा तो कोई हो ही नहीं सकता, ऐसा कोई और है ही नहीं यूट्यूब पर, ओके। खैर, और उसके बाद नीचे लिखा है प्लेसमेंट नेम, इसको जनरल छोड़ देंगे, बाकी सब छोड़ देंगे और गेट एड टैग पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर नीचे आ जाएंगे। अब देखिए ये यहाँ पर आपको एक स्क्रिप्ट दिख रही है, ये वो सेटिंग है जो ले जाकर आपने अपने इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट में कहीं डालनी है, और उसके बाद इसके अंदर कोई कोड छुपे हुए हैं, कुछ इस तरह की सेटिंग है ये जो इस साइट ने की है विज्ञापन डालने वाली, कि ऑटोमेटिकली फिर वहां विज्ञापन पहुंच जाएगा। ओके, इसको कॉपी कर लेना है इस सेटिंग को। ये लो जी, कॉपी हो गई। अब हम जाएंगे ब्लॉगर अकाउंट पे अपने। अब देखिए यहाँ पर हम प्रीव्यू करने आए थे, देखिए लिखा हुआ प्रीव्यू, ठीक है, जिसके अंदर टूल पूरा बना हुआ दिख रहा है। यहाँ पर जुगाड़ नहीं है कोडिंग लगाने का। इस प्रीव्यू पे आने से पहले हम कहाँ थे, वो यहाँ थे। ये प्रीव्यू करके मैं आपको यहाँ ले आया था, ठीक है, बच्चों की तरह समझा रहा हूँ, ठीक है। अब कोडिंग यहाँ लगेगी जहां पर हमारे टूल की कोडिंग है, यहीं पर साइड में कहीं घुसा देंगे, ओके। अब वो देखो कहाँ लगेगी। सबसे पहले हम यहीं पर सबसे ऊपर चले जाएंगे क्योंकि बैनर है सबसे ऊपर लगेगा। अब सबसे पहले देखिए एक ही नंबर पर एक दो तीन चार पांच दस बीस जितने भी हैं, यहाँ पर पहले ही कोडिंग हो रखी है। अब हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और एक एंटर कर देंगे। अब यहाँ पर हम कम से कम तीन या चार स्पेस बना देंगे, चार भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने तीन बना दिए क्योंकि मेरी ये जो कोडिंग है, ठीक है, ये तीन चार लाइनों की है, ओके। तो हमारा ये जो कोड है, इस कोड के ऊपर यहाँ पर हमारा एक विज्ञापन लग जाएगा, यहाँ यहाँ कि भैया आप मेरा ये फ्री का टूल इस्तेमाल तो करने आए हो, लेकिन भैया ये साथ में विज्ञापन भी देख लो ना, मैं भी दो पैसे कमा लूं, ठीक है ना, ओके ओके। तो ये यहाँ पर हम जगह बनाकर कोड के ऊपर ही यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, हो गई। अब यहाँ पर हमें एक सेटिंग और करनी है। ये तो कोडिंग हमें वाइलिक्स ने बनाकर दे दी कि ये आपकी यहाँ पर एक विज्ञापन डल जाएगा भैया, ओके। अब इसके नीचे जो एक सेक्शन रह गया तीन और चार, ठीक है। यहाँ पर एक कोडिंग अपनी तरफ से लिखनी है, वो आपको इस टाइम स्क्रीन पर भी दिख रही है। ओके, जब तक मैं ये बताता रहूंगा ये आपको दिखती रहेगी, ये कहीं नोट कर लेना। यहाँ पर दो डालने हैं आपने कोडिंग्स, दो लाइनों में, एक तीसरे में एक चौथे में, ठीक है। अगर ये कोडिंग चौथे तक आ जाए या पांचवें तक आ जाए, अलग अलग आएगी, तो उसके नीचे दो और स्पेसेस ऐसे रख लेना। ओके, अब वो क्या लिखना है, पहले तो एक ये कैरेक्टर लगा देंगे, उसके बाद स्मॉल लेटर्स में लिखेंगे बी आर, और उसके बाद फिर इसको यहां से लगा के बंद कर देंगे। अब उसके बाद चौथे नंबर पर आ जाएंगे, दोबारा से वही रिपीट कर देंगे, ठीक है जी। अब ये कोडिंग ये ऐसी क्यों है, ये मेरे टेक्निकल स्टाफ ने बताई है, आपके लिए इतना जाना काफी है। अब ये विज्ञापन यहाँ लग गया। अब आप कहेंगे जी क्या पता लगा कि नहीं, ठीक है, देख लो प्रीव्यू पे जाके, ये देखिए ये विज्ञापन है। अब आप कहेंगे ये विज्ञापन लग तो नहीं रहा है, लेकिन ये विज्ञापन है किसी कंपनी का। प्ले नाउ पर क्लिक करने से ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है ना एडवर्टाइजमेंट डॉट कॉम, ये विज्ञापन लग गया, ठीक है। अब आप देखिए कि और विज्ञापन, ये तो ऊपर लग गया, अब और जगह जगह नीचे इधर उधर भी तो भरने हैं, वो कैसे भरने हैं वो देखो। अब ये वाली एक एड हमने लगाई इस साइट से, अब हमारे पास ऑप्शन हो गया ना, google एडसेंस के भरोसे नहीं है, ठीक है। अब एक और कंपनी है जो google एडसेंस की कॉम्पिटिटर है, जैसे वाइलिक्स है, उसका नाम है एडस्टेरा। वहां पर भी जाएंगे और वहां से भी इसी तरह का विज्ञापन लाकर वो भी हम यहाँ पर लगा देंगे। सब तरफ से कमाई कर लो, ठीक है। अब मैं एडस्टेरा साइट खोल के दिखा देता हूँ। अब आपके सामने एक और साइट खुली है, इसका नाम है Adsterra dot com. Okay, वाइलिक्स जैसी ही है, google एडसेंस का कॉम्पिटिटर है, जैसे बार बार बोल रहा हूँ। इस साइट के ऊपर रजिस्ट्रेशन होता है, जैसे वाइलिक्स पे करके दिखाया, और उसके बाद वहां पर भी कुछ सेटिंग्स होती हैं विज्ञापनों की। ओके, जैसे मैंने आपको अभी वाइलिक्स पे करके दिखाई, तो ये मैंने पहले एक अपने पुराने वीडियो में बता रखा है। अब मैं दोबारा यहाँ बताऊंगा, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां से देख लेना। और इस पर रजिस्ट्रेशन पांच मिनट में करके कैसे विज्ञापन की सेटिंग होती है, कोडिंग की, विज्ञापन के कोडिंग की, वो उसमें फॉलो कर लेना, ठीक है। अब वो विज्ञापन की सेटिंग होने के बाद वो कोडिंग कैसे निकाल कर आपने यहां पर लगानी है कहीं और, वो आप देख लो। ओके, तो अब मैं वो आपको यहाँ से कोडिंग निकालना सिखा देता हूँ। नीचे आ जाएंगे। अब देखिए मैंने यहाँ पर पहले जो आपको अकाउंट बनाना सिखाया हुआ है उस पर एक वेबसाइट ऐड करके सिखा दी थी। यहाँ पर होता क्या है कि जो भी आपका ये ब्लॉगर का अकाउंट है, जिसको हम वेबसाइट भी कह सकते हैं, यहाँ पर आपको वो ऐड करना होता है एक बार। यहाँ पर सिस्टम थोड़ा अलग है एडस्टेरा के ऊपर, वो आप मेरा वीडियो देखेंगे जिसका लिंक नीचे है तो आपको सब सिखा दिया जाएगा। ओके, अब यहाँ ड्रॉप डाउन पर क्लिक करूंगा मैं एक बार, अब नीचे आऊंगा। अब मैंने पिछले वाले वीडियो में ये दिखा रखा है कि ये अलग अलग तरह की एड की सेटिंग्स को कैसे आपने एक्टिव करना है, ठीक है। ओके, उसी वीडियो में, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो मैं यहां से एक विज्ञापन का लिंक या कोडिंग निकाल कर ले जाता हूं, ये बैनर वाले की ले जाता हूं। अब देखिए गेट कोड पर क्लिक करूंगा तो ये आ गया उसका कोड, कॉपी कोड पर क्लिक कर लिया, कॉपी हो गया। अब मैं दोबारा से यहाँ आ गया, ऊपर एक लगाई थी वाइलिक्स की, अब नीचे आ जाते हैं। अब नीचे स्पेस बनाऊंगा मैं, ठीक है। उसी तरह से तीन चार बना लेते हैं, बाद में एडजस्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए हमने जो कोडिंग की थी ऊपर वाले विज्ञापन की, कोडिंग लगाकर विज्ञापन की उसके नीचे दो दो बार बी आर बी आर लगा दिए थे। अब यहाँ पर हमने उल्टा करना है, पहले लगा देने ओके, और उसके बाद फिर विज्ञापन की कोडिंग लगानी है, करना वही है प्रोसेस। ये लग गए, अब इसके नीचे एक बार और एंटर करके नीचे आ गए या वैसे ही आ गए कर्सर से, और यहाँ पर हमने वो कोड पेस्ट कर दिया। ये कोड काफ़ी लंबा था, ठीक है, और बाकी का जो स्पेस था इसने अपने आप बना लिया नीचे आके। ये हो गया। अब ये विज्ञापन है, ये भी देख लेते हैं प्रीव्यू पे जाके। अब इसका क्या नतीजा निकला, ये एड्स टेरा से लाए हैं। ये ऊपर तो ये वाला था, इस बार ये विज्ञापन बदल दिया देखिए उसने, वाइलिक्स ने। पहले तो कुछ और था, अब देखिए दूसरा लग गया। देखिए विज्ञापन आ गया, कमाई शुरू हो गई। अब देखिए एक और विज्ञापन ये नीचे लग गया। ये हम लाए हैं एड्स टेरा से, प्ले फॉर फ्री पर क्लिक करके ये कोई गेमिंग का कोई इसने विज्ञापन लगा दिया। यानी कि अकाउंट अभी नया बना है, शायद दो लोग भी ना आए हो इस पर अभी देखने, लेकिन विज्ञापन पहले से ही लग गए। google एडसेंस की तरह नहीं है कि पहले इतने विजिटर्स लाओ फिर ये इतना वॉच टाइम और ये वो वो सब खत्म अब। और इस तरह के जितने मर्जी विज्ञापन आप लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने आपको जो ये दिखाया था, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने सिर्फ एक बैनर का कोड निकाला है, ये इसके अंदर कितने सारे अलग-अलग तरह के विज्ञापनों की सेटिंग्स हैं। ये पॉपअप के बाहर कुछ निकलता है, ये एक अलग तरह का बैनर है, ये एक अलग तरह का बैनर है जो इस साइट पर आपको मिलता है एडस्टेरा के ऊपर। अब यहाँ पर मैं एक और ये पॉपंडर जो है, ये और विज्ञापन है, इसका कोड भी लगाना आपको सिखा देता हूँ। कॉपी कोड कर दिया, फिर मैं दोबारा गया। अब ये हमारा कोडिंग वाला सेक्शन है, ठीक है, और ये वाला है कि जो हमारा बन चुका, जितना जितना बनता जा रहा है लेटेस्ट यहाँ दिख रहा है। ओके, ये हमारा टूल है और ये विज्ञापन बन गए। अब यहाँ पर हमने ये वाला विज्ञापन जो तीसरी कैटेगरी का है वो लगाकर आपको दिखा देता हूँ। आपने सारे लगाने हैं, अब मैं सारे लगाकर प्रैक्टिकली दिखाऊंगा, वीडियो ढाई घंटे का हो जाएगा। मुझे पहले ही आपके कमेंट आते हैं कि सर आपका वीडियो लंबे होते हैं, तो जितना हो सकेगा वो आपको दिखा रहा हूं, बाकी आप कर लेना। ये जो पॉपंडर वाला विज्ञापन है, इसकी जो ये कोडिंग है, ये इस तरीके का है दोस्तों कि इस ब्लॉग स्पॉट के ऊपर कोई भी अगर विजिटर आएगा तो इस आपके टूल से तक पहुंचने से पहले वो उस विज्ञापन पर क्लिक किए बिना यहां तक नहीं पहुंच पाएगा। यानी कि वो उसको फोर्स करेगा जबरदस्ती उस विज्ञापन के ऊपर क्लिक करने के लिए कि भैया ये टूल फ्री में इस्तेमाल करना है तो पहले ये विज्ञापन पर क्लिक कर लो। आपने देखा होगा ऐसी बहुत सारी ऐप्स चलती हैं खासतौर पे फ्री में कमाई कराने वाली, वो आप अगर वहां से अपने कमाई किए हुए पैसे निकाल कर ले जाना चाहें तो वो विज्ञापन जबरदस्ती दिखाते हैं आपको दस बीस, ठीक है, क्योंकि आपको पैसे निकालने हैं। तो अगर किसी को आपकी ये टूल देखना है, इस्तेमाल करना है, जैसे दो सौ आप लगा सकते हैं इस तरह के टूल मैंने आपको गिफ्ट कर दिए, उसमें हम एक ऐसा विज्ञापन लगाएंगे अब जो जैसे ही कोई व्यक्ति यहाँ पहुंचेगा उसे पहले वो विज्ञापन जबरदस्ती देखना पड़ेगा, ठीक है, यानी पहले वो आपकी कमाई कराए और उसके बाद फिर वो इस टूल का इस्तेमाल करे फ्री में। अब वो यहाँ नीचे लगा देना है, ठीक है। अब मैं यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, ये लग गया। ओके, अब ये क्या लगा, ये आपको प्रीव्यू में जाकर नहीं दिखता, नहीं तो अभी दिखा देता। ये जब पब्लिश करेंगे हम अपना, ये अभी प्रीव्यू देख रहे हैं, ठीक है, जब पब्लिश कर देंगे पब्लिक के लिए, ठीक है, अभी पब्लिक नहीं किया है, तब ये दिखता है, वो मैं आपको करके दिखाऊंगा। अब बस पब्लिश कर देते हैं, यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर ये आपका पब्लिश हो गया, यानी कि ये अब लोगों को देखने लग गया, पब्लिक को देखने लग गया। ओके, अब यहाँ पर इसको क्लिक करके हम व्यू पर जाकर देख लेते हैं। यहाँ से दिखेगा कि आम लोगों को दिखना शुरू हो गया। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर ये विज्ञापन चल रहा है, ये हमने वाइलिक्स से लगाया था। वो विज्ञापन बदलती रहती है, हमने सिर्फ जगह फिक्स कर दी, जो विज्ञापन है वो वाइलिक्स ने लगाना शुरू कर दिया, ठीक है। और उसके बाद नीचे आएंगे तो ये एक नीचे लगाया था, और वो जो पॉपअप वाला था जो ऑटोमेटिकली ज़बरदस्ती दिखाता है आपको विज्ञापन, वो अगर हम यहाँ कहीं पर भी क्लिक करेंगे, इस टूल का इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे तो वो विज्ञापन तब दिखता है। अब मैं आपको क्लिक करके दिखाता हूँ। देखिए मैंने यहाँ क्लिक किया सिर्फ, ये यहाँ कोई विज्ञापन खुल गया। मतलब मैंने तो अपने इस टूल के ऊपर कहीं क्लिक करा था, यानी अभी इस्तेमाल भी शुरू नहीं किया। मैं दोबारा क्लिक करके दिखा देता हूँ। चलिए इस बार यहाँ क्लिक करता हूँ कहीं पे। अब देखिए ये मुझे एक और विज्ञापन पे ले गया, क्योंकि मैं तो उसको इस्तेमाल कर रहा था। अपने जो भी व्यूअर है जो आपके इस टूल को इस्तेमाल करने आएगा वो उसको किसी विज्ञापन पर ले जाएगा, यानी ज़बरदस्ती क्लिक करवा दिया उसने। और उसके बाद जब ये विज्ञापन खुल गया, अब ये दूसरा खुल गया, तो ज़बरदस्ती दिखा दिया उसने विज्ञापन। तो ये एडस्टेरा का ये जो पोपंडर वाला एक करिश्मा है, <laughs> ये जो अगर आप लगा देते हैं तो ये ज़बरदस्ती विज्ञापन दिखाता है, चाहे वो व्यक्ति ना भी खोले, यहाँ पर तो खोलना पड़ेगा ना, वो तो कहीं पर भी क्लिक करेगा इस्तेमाल करने के लिए, तो वो विज्ञापन उसको देखना पड़ेगा, उसके बाद ही इस्तेमाल करने देगा। तो इससे आपकी कमाई पक्की होगी। google एडसेंस के पास इस तरह के जुगाड़ नहीं है। अब मैं आपको ये दिखाता हूँ कि ये जो आपका ब्लॉगर का अकाउंट बन रहा है नया, इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप मैक्सिमाइज इस तरह से करें उसकी सेटिंग कि एक बार कोई व्यक्ति आपके इस ब्लॉगर अकाउंट पर आ जाए तो वो फिर काफ़ी देर तक वहाँ रहे। और उसके बाद ये जो 200 के 200 टूल मैंने आपको गिफ्ट करे हैं, इनको आप इस तरह से लगा दें कि आपका ये जो ब्लॉगर अकाउंट है इसमें इतना माल हो जाए और हर टूल के अंदर इस तरह के विज्ञापन लगे हों, तो आप कितनी कमाई करेंगे दोस्तों। अभी मैं आपको google एडसेंस भी लगाना सिखाऊंगा। अभी तो सिर्फ वाइलेक्स और एडस्टेरा आपको लगाने सिखाए हैं क्योंकि ये इमीडिएटली लग जाते हैं। google एडसेंस इमीडिएटली ऐड नहीं लगाता है, लेकिन वो भी लगाएंगे क्योंकि देखिए ये जो प्लेटफॉर्म है आपका ब्लॉगर, ये google कंपनी का है और google एडसेंस भी google कंपनी का है, तो वो भी लगाना आवश्यक है। ओके, वो मैं बाद में बताऊंगा। पहले आपकी ये जो google के ऊपर फ्री में ब्लॉगर की साइट या blog बन रहा है, इसको और ज़्यादा रिफाइन करना और इसकी सेटिंग्स और अच्छी करना आपको सिखाता हूँ। अब उसके लिए मैं पाँच छः और टूल्स बनाकर चैट जीपीटी से अपने प्रॉम्प्ट्स के ज़रिए यहाँ पर पाँच छः और पेजेस पहले बना लेता हूँ। ये तो सिर्फ हमने पोस्ट डाली है, मैं आपको पेज बनाना सिखाता हूँ। अब दोस्तों होता क्या है कि जो आप पहली पोस्ट डालते हैं या अकाउंट बनाते हैं, जब पहली पोस्ट डालते हैं तो वो आपका एक होम पेज बनता है। यानी कि जब भी कोई व्यक्ति आपके ब्लॉगर अकाउंट पर आएगा तो जो आपने पहला बनाया वो सबसे पहले उसे दिखता है, जैसे साइट के ऊपर होम पेज होता है, ठीक है। अब उसके बाद उसमें और बहुत सारे पेजेस होते हैं, एक साइट एक पेज की तो नहीं होती है ना, या सिर्फ होम पेज की नहीं होती है। अब वो बाकी के पाँच छः पेजेस मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। मैं वापस ब्लॉगर पे जाऊंगा। अब ये हमारी एक होम पेज की पोस्ट हो गई है। अब अलग-अलग पेजेस हम बनाएंगे और उन पे अलग-अलग टूल्स डालेंगे। अब उसके लिए पेजेस पर क्लिक करूंगा। अब न्यू पेज पर, अब मैं यहाँ पर एक दूसरे टूल की कोडिंग लगा दूँगा, ठीक है, और इसी तरह से पाँच छः बना दूँगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पर दूसरा टूल की कोडिंग लगा देता हूँ। यहाँ मैंने अब एक और टूल की कोडिंग डाल दी है। अब मैंने जो आपको 200 से ज़्यादा टूल्स के प्रॉम्प्ट्स या आदेश या ऑर्डर्स दे दिए हैं गिफ्ट के अंदर, उनको चैट जीपीटी पे डालकर जब आप इस तरह की कोडिंग निकालते हैं तो 200 में से पाँच या 10 टूल्स की कोडिंग के केस में कुछ इस तरह का लिखा हुआ आ सकता है 10 परसेंट केसेस में, जो ये है डिस्प्ले और उसके बाद ये जो आगे फ्लैक्स लिखा है और थोड़ा सा और हिस्सा है, ये इतने इस लाइन को आपने हटा देना है अगर आ गया, बस इसका आपने ध्यान रखना है। ये आपको अलग से दिखेगा ऊपर से कहीं पांचवें दसवें लाइन पे। ओके, तो मैंने ये इस पर्टिकुलर केस में ही आ गया, तो मैंने इसको ये डिलीट करके हटा दिया और उसके बाद आपने ये जो स्पेस है इसको खाली छोड़ देना है। अब मैं इस पेज पर भी, इस कोडिंग पर भी ऊपर नीचे ऐड लगा देता हूँ। ये दूसरा टूल है, ठीक है, आप देख लीजिएगा जब बन जाएगा कि क्या था। अब आप जितने भी पेजेस यहाँ बनाएँगे उनके टाइटल में आपने जो भी यहाँ पर टूल लगाया है उस टूल का नाम लिख देना बस। अब पब्लिश कर कर ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये टूल क्या बना। देखिए ये बन गया, ठीक है। अब मैं इसको भी व्यू पे क्लिक करूँगा, अब देखिए इसके अंदर भी एक और विज्ञापन बना हुआ आ गया। ये था word and character counter, okay. अब इसके अंदर भी आप पॉपंडर वाला विज्ञापन लगा सकते हैं, जिसके अंदर कोई भी व्यक्ति इसको इस्तेमाल करना चाहेगा इस वाले टूल को, तो वो जबरदस्ती उस विज्ञापन को देखेगा ही, ठीक है। तो मैं ये जल्दी से तीन चार पेजेस, पांच पेजेस टूल्स के बनाकर और ऐड कर देता हूँ और उसके बाद आपको ये दिखाता हूँ कि जो साइड वाला हिस्सा है यहाँ पर भी हमें विज्ञापन कैसे भरने हैं, ठीक है। तो दोस्तों अब मैंने जल्दी से पांच छह पेजेस ऐड कर दिए हैं, ठीक है। अब सवाल ये रह गया कि आपका ये जो नया ब्लॉगर की एक वेबसाइट बनी है फ्री के अंदर, इसके अंदर जो आप अलग-अलग टूल्स लाकर लगाएँगे मेरे द्वारा आपको गिफ्ट किए हुए, वो इतने सारे टूल आफ्टर ऑल आपके ब्लॉगर अकाउंट में कोई भी इस्तेमाल करने का इच्छुक व्यक्ति उन्हें कैसे ढूंढेगा, क्योंकि मैंने तो आपको 200 टूल्स गिफ्ट कर दिए हैं, ठीक है। तो अब ये जो जितने भी छह पेजेस मैंने लगाए जिनमें छह अलग-अलग टूल्स हैं, अगर आप इस तरह के 50 टूल्स निकाल कर ले आते हैं जैसे कि मैंने आपको भी सिखा दिया है, और अपने नए बने हुए इस ब्लॉगर की साइट पर या पोस्ट में लगा देते हैं, तो आखिर जो व्यक्ति आपके इस ब्लॉगर अकाउंट में आएगा वो इतने अलग-अलग टूल्स को कहाँ ढूंढेगा, कैसे अपने मतलब का टूल पाएगा। तो वो हम ये जितने भी पेजेस हैं इनको सबसे ऊपर जहाँ मेन्यू का बटन आपने देखा होता है लगा होता है वहाँ पर लगा देंगे, ताकि जैसे वो आपके ब्लॉग पर पहुँचे वो अपना जो टूल इस्तेमाल करना चाहता है वो उसको ढूंढ ले और उस पर क्लिक करके उस टूल का इस्तेमाल कर ले, और उस टूल पर डले हुए जितने भी विज्ञापन हैं आपके अलग-अलग तरह के, वो उन पर एक तो जबरदस्ती हम क्लिक करवाएँगे और दूसरा खुद भी कर ले और आप कमाई करें, यही तो पर्पज है ना। तो अभी फिलहाल मैं आपको ये बताता हूँ कि जो आप अलग-अलग पेजेस बना लेंगे वो आपके इस नए बने हुए फ्री की वेबसाइट या ब्लॉगर अकाउंट में सबसे ऊपर मेन्यू की शक्ल में कैसे कन्वर्ट होंगे। उसके लिए इसी पेज पर जहाँ लिखा है लेआउट, यहाँ क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको इसलिए लेकर आया हूँ, आपको एक जरूरी जानकारी दे दूँ कि जो मैंने आपको अभी एक पेज बनाकर या पोस्ट डालकर दिखाई जिसके अंदर एक टूल था और मैंने आपको ये दिखाया कि कैसे आप वाइलिक्स और एडस्टेरा से विज्ञापन निकाल कर ला सकते हैं और वहाँ खुद लगा सकते हैं, ठीक है, वो आपने देख लिया। लेकिन वो जो सेटिंग है वो आपको हर टूल के साथ अलग-अलग करनी होती है, ऑटोमेटिकली ये ब्लॉगर का अकाउंट कर कर नहीं देता है। लेकिन ब्लॉगर के ही अकाउंट पर जितने भी आपके पेजेस बन रहे हैं उनमें बस अगर आपने यहाँ इस पेज पर आकर एक बार कुछ सेटिंग्स कर दी तो फिर वो आपके ब्लॉगर के हर पेज पर हमेशा जितने भी आप टूल्स बना लेंगे ऑटोमेटिकली बनकर आएंगे, चाहे आप 1000 पेज बना लीजिए। आप मतलब समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि अब हम सेटिंग जो करेंगे वो ब्लॉगर के पेजेस पर करेंगे। पहले हमने जो सेटिंग की थी वो हमने माल पर की थी जो उसमें डाला है ब्लॉगर के ऊपर, और माल क्या था, एक टूल था, ऊपर नीचे हम दिखा रहे थे, ठीक है। अब ब्लॉगर के अकाउंट पर आप हर पेज के ऊपर साइड में और नीचे कुछ सेटिंग कर देंगे और ब्लॉगर खुद ही खुद वहां पर विज्ञापन लगा देगा। हम खुद भी लगा सकते हैं एडस्टेरा और वाइलिक्स से लाकर, जैसे मैंने आपको टूल के अंदर लगाना सिखाया था विज्ञापन। इसके अलावा ब्लॉगर अपनी तरफ से google एडसेंस के भी विज्ञापन लगाता है, समझ गए। तो अब आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूं कि वो सेटिंग आपने कैसे करनी है अपने नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट में। ये मैं आपको इतनी बारीकी में दोस्तों इसलिए सिखा रहा हूं, बता रहा हूं, क्योंकि आपका मकसद ये अकाउंट बनाने का ब्लॉगर के ऊपर सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाना है, आप कोई हॉबी के लिए नहीं आए हैं, ठीक है। तो जब तक मैं आपको पूरी तरीके से ये ना सिखा दूं कि कैसे एक एक आखिरी पैसे की बूंद निचोड़ लेनी है अपने इस ब्लॉगर अकाउंट से, तो मेरे वीडियो देखने का क्या फायदा हुआ, समझ गए। इसीलिए मैं आपको ये जानकारियां देता रहता हूं बारीकी में जाकर कि आप मेरे वीडियो से कुछ ना कुछ या ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो कमाई कर लें। तो सबसे पहले हम इस पेज में मेन्यू के बटन्स बनाएंगे और उसके बाद नीचे चलकर फिर विज्ञापन या ऐड का स्पेस बनाएंगे। अब इसी पेज में थोड़ा नीचे आएंगे, देखिए जहां लिखा है क्रॉस कॉलम्स, ठीक है, ऐड अ गैजेट, यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद ये एक लिस्ट खुलेगी, इसके अंदर कई सारे ऑप्शंस हैं। इसके अंदर हमने एक ऑप्शन ले लेना है जहां लिखा है पेजेस, ठीक है। अब इस ब्लॉगर अकाउंट के सॉफ्टवेयर ने बाय डिफॉल्ट आपका एक होम पेज बनाकर दे दिया है। होम पेज का मतलब ये होता है अगर किसी भी वेबसाइट या ब्लॉगर अकाउंट में आप जाते हैं तो एक ऐसा पेज होता है जो सबसे पहले खुलता है, उसे होम पेज कहते हैं, ठीक है। वो ये ऑटोमेटिकली बनाकर दे देता है। और नए पेजेस ऐड करने के लिए हमें यहाँ क्लिक करना है। उसके बाद ये पेज खुलेगा। अब देखिए सबसे ऊपर लिखा है पेज नेम और पेज यूआरएल। आप बस यहाँ पर क्लिक करेंगे या अपनी फिंगर लेकर जाएंगे तो ये आपको जितने भी पेजेस आपने बनाकर डाले हैं, जैसे मैंने यहाँ पर पाँच छह डाले हैं बनाकर, ठीक है, जिनमें अलग-अलग टूल्स हैं। तो बस आपने क्या कर लेना है, उसमें से जिस भी पेज का नाम आपने जिस टूल के हिसाब से रखना है वो यहाँ से चूज कर लेना है। ये पहला पेज हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, चौथा हो गया, पांचवा हो गया, ताकि अगर कोई भी व्यक्ति आपके इस ब्लॉगर अकाउंट पर आए और वो यूज करना चाहे जेपीजी टू पीएनजी कन्वर्टर नाम का टूल, तो वो उसको कहाँ ढूंढता फिरेगा, ठीक है। तो आपके इस ब्लॉगर अकाउंट पर या फ्री की वेबसाइट पर वो सबसे ऊपर एक बटन की शक्ल में उसे दिख जाएगा। तो इस तरीके के आप जितने भी टूल्स निकाल कर यहाँ अपनी साइट पर या ब्लॉगर अकाउंट में लगाएंगे, वो सबके ऊपर बटन्स आ जाएंगे, ठीक है, ताकि वो व्यक्ति जल्दी से आपके ब्लॉगर अकाउंट पर आए, जिस टूल को इस्तेमाल करना चाहता है बस उसे क्लिक करे, वो उसके सामने खुल जाए और वो उसका इस्तेमाल कर ले। अगर वो इतना आसान नहीं है इस्तेमाल करना तो वो व्यक्ति झुंझला कर निकल जाएगा आपकी साइट से, फिर वो कहीं और पहुंच जाएगा, समझ गए। तो अब मैं सबसे पहले वाला जो टूल है इसका बटन बनाकर सबसे ऊपर आपको दिखाता हूं। जैसे ही आपने टूल का पेज सेलेक्ट किया, नीचे इसका यूआरएल ऑटोमेटिकली इस साइट ने, ब्लॉगर ने बनाकर आपको दे दिया। आपको कुछ नहीं करना है, सेव करना है। अब ये देखिए, ये एक और पेज ऐड हो गया, एक होम पेज था, अब ये एक और पेज ऐड हो गया, ठीक है। इसी तरीके से आपने जितने भी, तब मैं ऐड न्यू पेज पे जाऊंगा, फिर यहाँ क्लिक करूंगा, कुछ नहीं टाइप करना, देखिए ये बन गया, होम पेज पहले से बनाकर दे दिया, ये भी बन गया। अब तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ये भी मैं बना देता हूँ। अब ये जितने भी पेजेस मैंने छह बनाए थे, आप चाहे तो छह बनाए, आप चाहे तो साठ बना लें, मैंने आपको दो सौ टूल दिए हैं, आप जितनी मेहनत कर लेंगे आपकी मर्जी है। और उसके बाद सेव पर क्लिक करेंगे। अब हमारा ये जो ब्लॉगर के ऊपर नया अकाउंट खुला या वेबसाइट खुली फ्री की, इसके ऊपर हमारा ये जो मेन्यूज बने हैं, अलग-अलग जो टूल्स हैं, उनके जो बटन्स निकल कर आए हैं, वो देखने में कैसे लगते हैं पहले वो देख लेते हैं, और उसके बाद फिर हम इसमें विज्ञापन और कैसे भरने हैं, उनका जगह कैसे बनानी है, वो आपको सिखाऊंगा। अब देखिए, उसके लिए जहां पर ये आई दिख रही है आपको, यहाँ क्लिक कर देंगे तो अभी तक आपने जितना भी काम किया है इस ब्लॉगर अकाउंट पर, जितना भी इसको सुंदर बनाया है, वो आपको दिखने लग जाएगा। अब आप देख सकते हैं ऊपर ये होम बटन आ गया, या I F S C code generator, ये तीसरा था, ये चौथा था, पांचवा, छठा। अब इस तरह से ये आगे आते चले जाएंगे। आप में से कईयों के दिमाग में आएगा कि संजीव जी ने तो दो सौ टूल्स आपको गिफ्ट में दे दिए हैं, तो वो इतने सारे बटन कहाँ बनेंगे। जब आप यहाँ पर आ जाएंगे लास्ट वाले पे, यानी एक और बना देंगे, तो उसके बाद ये ब्लॉगर का अकाउंट का सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली फिर एक नीचे ऐसी लाइन बना देगा, ऐसे करके, फिर उसके बाद फिर एक नीचे, फिर एक नीचे, फिर एक नीचे, और ये जो बाकी की चीजें हैं ये और उसके नीचे आ जाएंगी। यानी अगर आपने पचास, साठ, सौ डाल दिए तो यहाँ तक आपका ये जो ब्लॉगर का अकाउंट है ऊपर आपको या उस व्यक्ति को जो भी आपके इस नए बने हुए साइट पर या ब्लॉगर अकाउंट पर आएगा, वो अपना टूल, जिस टूल को इस्तेमाल करना चाह रहा है वहां क्लिक करके वहां पर पहुंच जाएगा, समझ गए। और ये क्योंकि अभी एक प्रीव्यू है तो ये बटन्स अभी क्लिक करके वहां नहीं ले जाएंगे, जब मैं इसको पब्लिश करूंगा तो आपको मैं ये सब क्लिक करके दिखाऊंगा भी। अब दोस्तों मैं आपको ये सिखाता हूं कि हमने ऊपर ऐड लगाना सीख लिया, नीचे ऐड लगाना सीख लिया टूल के अंदर, ठीक है। लेकिन अब ये जो साइड का स्पेस है इसे क्यों खाली छोड़ेंगे, एक एक इंच जगह के ऊपर विज्ञापन ठोक देते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा कमाई हो। यहाँ नीचे भी विज्ञापन का स्पेस है, देखिए, ठीक है। तो ये जगह जो है यहाँ पर विज्ञापन ज्यादा से ज्यादा कैसे आएंगे ताकि आप ज्यादा से ज्यादा कमाई करें। तो चलिए अब उसकी सेटिंग देख लीजिए। उसके लिए मैं वापस ब्लॉगर अकाउंट पर चलूंगा। ये प्रीव्यू था, देखिए वापस आ गया, यहाँ से क्लिक करके मैं गया था आपको दिखाने। अब मैं यहाँ से थोड़ा सा नीचे आऊंगा। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, ये जो आपका ब्लॉगर का अकाउंट बना हुआ है, आप देख रहे हैं ये बिल्कुल वही चीज है। यहाँ पर आपका एक टूल डला हुआ है और यहाँ पर आपके पास स्पेस है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये सारे के सारे विज्ञापन आप लगा सकते हैं यहाँ पर, ठीक है।
और वो विज्ञापन हम खुद लगाएंगे और कहाँ से निकाल कर लाएंगे, वाइलिक्स और एडस्टेरा नाम की साइटों से, जो google एडसेंस का कॉम्पिटिटर हैं। और हम खुद विज्ञापन लगा सकते हैं ताकि हमें ये इंतज़ार ना करना पड़े कि कब google एडसेंस हमें अप्रूवल देगा अपने इस ब्लॉगर नए बने हुए अकाउंट पर और कब वो अपनी मर्जी से कहाँ कहाँ विज्ञापन लगाएगा। ठीक है, google एडसेंस दोस्तों आज की डेट में एक इस तरह का प्लेटफॉर्म बन चुका है कि उसके नखरे हो गए हैं, वो बहुत सोच समझ कर बहुत चुन कर विज्ञापन लगाता है। जबकि ये जो नए उसके कॉम्पिटिटर्स आए हैं वाइलिक्स और एडस्टेरा, ये आपको कह देते हैं भैया हमारे यहाँ से निकाल कर ले जाओ और विज्ञापन तुरंत लगाना शुरू कर दो, पहले ही दिन से कमाई कर दो शुरू अपनी, और google एडसेंस की तरह हम आपको तरसाएंगे नहीं पैसों के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर भी सारे विज्ञापन लगेंगे और यहाँ भी लगेंगे। ठीक है, ये वाला हम पहले बना चुके हैं और यहाँ पर विज्ञापन लगा चुके हैं, समझ गए। अब इसके लिए सबसे पहले ये जितने भी हैं इनको हम रिमूव कर देंगे और इनकी जगह हम अपनी सेटिंग करेंगे ताकि हम एडस्टेरा और वाइलिक्स से अपनी मर्जी के विज्ञापन निकाल निकाल कर लाएं और यहाँ लगाएं। अब इनको रिमूव कैसे करना है, एडिट पे जाएंगे और रिमूव, ओके, ये देखिए रिमूव हो गया। ऐसे ही करते करते मैं ये सारे साइड के जितने भी हैं ये रिमूव कर देता हूँ। अब यहाँ पर जो विज्ञापनों की जगह हमने बनानी है, ठीक है, उसके लिए ऐड गैजेट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोबारा से हमारे सामने ये पेज खुलेगा। पहले हमने पेजेस सेलेक्ट किया था, याद होगा पिछली सेटिंग में, ठीक है। अब हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे H T M L JavaScript, ठीक है। जो यहाँ पर विज्ञापन आएंगे वो इसी स्क्रिप्ट के अंदर होंगे, इससे ज्यादा आप मत सोचिए, आपका तो कॉपी पेस्ट करके काम है। अभी तक मैंने जितना भी बताया शायद आपको एक शब्द भी टाइप ना करना पड़ा हो, शायद एक आधा शब्द टाइप करना पड़ा हो, ठीक है। सब कॉपी पेस्ट है। अगर आप बहुत कम पढ़े लिखे हैं तो भी आप इस तरीके से कमा लेंगे। आप स्टूडेंट हैं, housewife हैं, कोई जॉब करते हैं, नहीं करते हैं, खाली बैठे हैं, रिटायर्ड हैं, आप कमा लेंगे, ठीक है। मैं इतना आसान करके लाया हूं सारा सिस्टम, बस स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते चले जाओ, मेरे वीडियो को चलाते चले जाओ और दूसरी तरफ बैठ के करते चले जाओ, आपका हो जाएगा। मैं एक भी स्टेप मिस नहीं करता हूं, मैं कुछ भी एडिट नहीं करता हूं। अगर कहीं पे कोई मिस्टेक हो जाती है, कोई गलती हो जाती है, यहाँ पर कोई दिक्कत आ जाती है, तो वो भी मैं आपको रिकॉर्ड करके आपके सामने दिखाता हूँ, क्योंकि वो आपको भी आएगी, फिर उसका सोल्यूशन आपको देता हूँ। आप समझ गए, तो इसलिए आप कर लेंगे, घबराइए मत। अब यहाँ पर देखिए जो ये आपके सामने विंडो सी खुली है छोटी सी, ब्लॉगर अकाउंट की विंडो है, ठीक है, जो आपका ये एक सेटिंग है जहां पर हमने विज्ञापन की सेटिंग करनी है। अब यहाँ पर टाइटल आपने कुछ नहीं डालना है, जहां कंटेंट लिखा है ये आपसे ये कह रहा है कि आपने जो भी विज्ञापन लगाना है उसका कोड यहाँ पर लगा दो, ठीक है। अब हमें जो विज्ञापन लगाना है अपनी तरफ से वो हम लगा सकते हैं दो साइटों से, वाइलिक्स डॉट कॉम और Adsterra dot com. Google AdSense नाम के प्लेटफॉर्म से हमें ये फैसिलिटी नहीं मिलती है, वो तो अपनी मर्जी से डिसाइड करते हैं कहाँ लगाना नहीं लगाना है। ये हमें फैसिलिटी जो अपनी विज्ञापन खुद लगाने की है वो सिर्फ ये दो साइटें देती हैं, एडस्टेरा और वाइलिक्स। अब हम वहां पर जाएंगे दोनों में से किसी एक पर और वहां से हम एक विज्ञापन का कोड लेकर आएंगे और यहाँ लगा देंगे। और वो विज्ञापन का कोड नहीं, वो विज्ञापन के फॉर्मेट का कोड होगा उस पर्टिकुलर साइट का। यहाँ लग जाने के बाद उस कोड के अंदर उस विज्ञापन डालने वाली साइट एडस्टेरा या वाइलिक्स का कोई इस तरह का सीक्रेट कोड होगा कि ऑटोमेटिकली जब भी वो उस साइज का कोई विज्ञापन आएगा तो ऑटोमेटिकली आपके यहाँ पर देखेगा। अभी दिखना शुरू हो जाएगा आधे मिनट के अंदर, ठीक है। तो मैं आपको अभी उन दोनों में से एक साइटों पर ले चलता हूँ। मैं आपको ले आया वाइलेक्स नाम की साइट के ऊपर, ठीक है। ऐसे ही एडस्टेरा पर भी हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ से हमने कौन सा कोड निकाल कर वहां लगाना है देख लीजिए। देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पर ऊपर जो फॉर्मेट है ये बदलना है, ठीक है, साइज, क्योंकि हमारा जो ब्लॉगर का अकाउंट है उसमें कौन से साइज का विज्ञापन लग सकता है वो आप देख लीजिए। और उसके बाद फिर हमने बस वहां साइज लगा देना है यहाँ से निकालकर उसकी कोडिंग, और उसके बाद यहाँ पर वाइलिक्स के ऊपर जितनी भी सैकड़ों हजारों लाखों कंपनियां हैं उस साइज का जब भी कोई विज्ञापन देंगी तो आपके ब्लॉगर अकाउंट में उस पेज पर दिख जाएगा, बल्कि सारे अकाउंट पे दिखेगा ब्लॉगर के जितने भी पेजेस होंगे। क्योंकि अब जो हम लगा रहे हैं ये एक पर्टिकुलर किसी टूल पर नहीं लग रहा है, ये तो हमने एक बार सेटिंग कर देनी है ब्लॉगर पर, फिर आप हजार पेज भी बना लेंगे तो सबके ऊपर ये विज्ञापन ऑटोमेटिकली उस साइज में जितने भी आएंगे सब के सब ये वहां पर साइट भेजती रहेगी और आप पैसा कमाते रहेंगे। तो जितने ज्यादा पेजेस बनाएंगे ब्लॉगर के ऊपर मेरे टूल्स निकाल निकाल के, उतने ज्यादा विज्ञापन डालेंगे, उतनी ज्यादा कमाई होगी और तुरंत होगी, ठीक है। अब यहाँ पर जो साइज है वो बता देता हूँ। सबसे पहले वाला साइज ले लेंगे 300 इंटू टू फिफ्टी, तीन सौ बाई दो सौ पचास, ये साइज वहां पर फिट रहता है। और उसके बाद गेट एड टैग पर क्लिक करेंगे। गेट एड टैग का मतलब होता है कोड, आसान सी भाषा में। वाइलिक्स के ऊपर अलग अलग साइजेस के विज्ञापन डलते हैं, ठीक है। तो इस साइज का जो भी विज्ञापन होगा वो हमारे ब्लॉगर अकाउंट पर कैसे पहुंचेगा, ये कोड आपने कॉपी कर लेना है, ठीक है। ये हमें कोड मिल गया। अब हम वापस जाएंगे अपने ब्लॉगर अकाउंट पे, ठीक है। ये खाली छोड़ देना था, यहाँ पर हमने वो स्क्रिप्ट या कोडिंग लगा दी, ठीक है। अब सेव कर दिया। इस कोडिंग के अंदर ही दोस्तों वो सारा सिस्टम या जुगाड़ था वाइलिक्स नाम की उस ऐड देने वाली साइट का। और यहाँ पर अब ऑटोमेटिकली विज्ञापन आएंगे, अभी थोड़ी देर में आएंगे, दो मिनट में मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये पहली वाली आ गई। अब मैं ऐसी ही और भी तीन चार अलग अलग विज्ञापन यहाँ लगा देता हूँ। साइज सबका वही रहेगा, तीन सौ इंटू टू फिफ्टी। अब मैंने उसी साइज के सारे विज्ञापनों के कोड यहाँ चार लगा दिए, ठीक है। और उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ ये जो तीन ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं, यहाँ पर भी हम वही साइज वाला विज्ञापन का कोड उसी साइट का वाइलेक्स डॉट कॉम का लगा देंगे। अब देखिए ये विज्ञापन यहाँ पर एक ही साइजों के इतने सारे लग गए, ठीक है। अब ये एक रह गया, फाइन। लेकिन दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आप चाहें तो यहाँ पर ऐड गैजेट पे जाके इसी तरह के कोड्स और भी लगा सकते हैं।
ताकि उतने ही ज़्यादा विज्ञापन डलेंगे। लेकिन मैं ये सजेस्ट करूंगा बहुत ज़्यादा स्पेस मत बनाइए विज्ञापन का, नहीं तो फिर आपका ये जो ब्लॉगर का अकाउंट है ये थोड़ा अजीब सा लगेगा। हालांकि आपकी मर्जी, आप लगा सकते हैं जितने मर्जी, दस दस बीस बीस पचास पचास सौ सौ लगा दीजिए। अगर किसी वजह से ब्लॉगर अकाउंट उसे बंद कर दे कि भाई बहुत ज़्यादा विज्ञापन लगा रहे हो, तो कोई चिंता वाली बात थोड़ी ना है, एक और अकाउंट बना लेना ब्लॉगर का। मेरी तरफ से जो टूल मैंने आपको दिए हैं ये सारे उम्र फ्री रहने वाले हैं, दो सौ हैं, ठीक है। तो एक्सपेरिमेंट कर लो यार। खैर, अब मैं आपको एक अलग साइज का विज्ञापन यहाँ पर डालना सिखाता हूँ। ये मैं लेकर आऊँगा एडस्टेरा डॉट कॉम नाम की साइट से, जो भी तुरंत विज्ञापन दे देती है अपना कोड निकालकर। फिर उस साइज के जितने भी विज्ञापन अभी तक हैं या आगे फ्यूचर में आएंगे उस साइट पर एडस्टेरा डॉट कॉम पर, वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली वो साइट लगाती चली जाएगी, ठीक है। google एडसेंस की तरह इंतजार नहीं करना है, उन पर नहीं छोड़ना है, ओके। तो यही तो फायदा है। अब ये वाला जो साइज है ये अलग है, आपको दिख रहा है, तो यहाँ क्लिक करेंगे और इस बार भी एच टी एम एल और जावास्क्रिप्ट ही हम सेलेक्ट करेंगे। और ये जो विंडो खुली है ये ब्लॉगर अकाउंट पर खुली है। अब यहाँ पर जो कंटेंट है हम वो एडस्टेरा से निकाल कर लाएंगे, ताकि मैं आपको दोनों साइटों से विज्ञापनों के कोड निकालना सिखा दूं। अब ये मैं आपको एडस्टेरा नाम की साइट पर लेकर आ चुका, जिन्होंने बिना स्किप के वीडियो देखा है उनको याद होगा कि मैंने यहाँ पर क्या समझाया था, ठीक है। तो ये मैं उसी विंडो पर वहीं पहुंच गया जहां से छोड़कर आगे समझाने गया था। अभी फिलहाल इस विंडो को मैं क्लोज कर दूंगा। अब हम नीचे आएंगे, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे साइजेस थे, जिन्होंने देखा है मेरा वीडियो पूरा यही वाला बिना स्किप किए, उनको पता होगा मैंने ये बताया था कि यहाँ तक कैसे पहुंचते हैं। अब जो हमने अपना नए बने हुए अकाउंट पर ऐड लगानी है यहाँ पर लाने के लिए, वो जो आयताकार एक शक्ल है विज्ञापन की, वो कहाँ से मिलेगी? वो ये वाली है, banner seven two eight into ninety, ठीक है। और गेट कोड पर क्लिक करके हमें वो कोड मिल जाएगा। देखिए कोड आ गया, कॉपी कोड यहीं से हो जाएगा। अब हम वापस अपने वहां जाएंगे जहां कंटेंट है, यहाँ पर पेस्ट कर देंगे और यहाँ पर सेव कर देंगे। तो अब एडस्टेरा नाम की इस साइट के ऊपर जितने भी विज्ञापन इस साइज में आयताकार आएंगे जो कंपनियां डालेंगी, ठीक है, तो वो ऑटोमेटिकली साइट यहाँ पर लगाती चली जाएगी। मैं अभी आपको दिखाऊंगा वाइलिक्स डॉट कॉम और एडस्टेरा डॉट कॉम से जो आपकी कमाई होती है वो आपके पास कैसे पहुंचती है, क्या सिस्टम है, आपके भारतीय अकाउंट में कैसे पहुंचती है। अब विज्ञापन मैंने सारे लगा दिए, आपको लगाना सिखा दिया, ठीक है। google एडसेंस के विज्ञापन आप खुद नहीं लगा सकते हैं, वो google एडसेंस खुद ही लगाता है, ठीक है। उनका सिस्टम अलग है। हालांकि मैं अभी इसी वीडियो में आगे चलकर ये भी आपको सिखाऊंगा कि google एडसेंस को भी कैसे आपने ब्लॉगर अकाउंट के साथ अटैच करना होता है। देखिए ये जो एडस्टेरा डॉट कॉम और वाइलिक्स साइटें हैं, इनके तो विज्ञापन के कोड लगा दिया आपने, तो ये तो अटैच हो ही गई ऑटोमेटिकली, ठीक है। अब जितने भी विज्ञापन इस साइज के इन दोनों साइटों पर आएंगे वो यहाँ लगते चले जाएंगे और आप पैसा कमाते चले जाएंगे। google एडसेंस का सिस्टम ये होता है कि google एडसेंस का एक नया अकाउंट बनाकर या पुराना अगर है तो वो आपने ब्लॉगर के साथ एक जगह अटैच करना होता है, उसका अलग स्पेस दे रखा है ब्लॉगर साइट ने, वो आपको मैं वो भी सिखा दूंगा अभी इसी वीडियो में। पूरा वीडियो होगा दोस्तों, लंबा होगा, मैं दो तीन पार्ट्स में नहीं बनाता हूँ क्योंकि फिर आप दूसरे तीसरे पार्ट को कहाँ ढूंढते फिरेंगे, ठीक है। तो एक तरीके से पूरा आपका हंड्रेड परसेंट फ्री में कोर्स हो गया जिसके अंदर मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी, ठीक है। तो थोड़ा सा और देख लीजिए, आपके काम की इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ी सी और सेटिंग इस ब्लॉगर अकाउंट में करना सिखाता हूँ। उसके बाद आपको google एडसेंस दिखाऊंगा और पैसे आपके पास कैसे आएंगे वो दिखाऊंगा। अभी इसी पेज पर थोड़ा सा और ऊपर आएंगे, अब आप देख सकते हैं यहाँ पर दो और सेक्शंस आपको दिखेंगे, फीचर्ड पोस्ट और पॉपुलर पोस्ट, ठीक है। इन दोनों को रिमूव कर देना है। क्यों रिमूव कर देना है? मेरे स्टाफ ने चेक किया है, इनको रिमूव कर देना बेहतर रहता है। बस रिमूव कर दिया, इतना जानना आपके लिए काफी है। ये भी रिमूव हो गया। अब यहाँ पर आपको ये जो मेन ब्लॉग पोस्ट दिख रहा है, जहां पर हमने अभी तक पांच छह अलग-अलग टूल्स के कोड्स डालकर उन्हें एक्टिव कर लिया है अपने इस ब्लॉगर अकाउंट पर, ठीक है। यहाँ पर हम एडिट के बटन पर क्लिक करेंगे। अब देखेंगे सबसे ऊपर लिखा है blog post, number of post on main page. यहाँ पर जो भी लिखा होगा, जैसे यहाँ सात लिखा है, इसको एक कर देंगे और उसके बाद नीचे आएंगे, इसमें जो भी ये आपको बटन ग्रीन दिख रहे हैं इनको इसकी तरह ऑफ कर देना है। बस यहाँ क्लिक करेंगे ये ऑफ हो गया, यहाँ क्लिक करेंगे ये भी ऑफ हो गया, यहाँ क्लिक करेंगे ये भी ऑफ हो गया। जितने भी हैं इन सबको ऑफ कर देना है आपने, ठीक है, और उसके बाद सेव कर देना है। अब हम वापस यहाँ पहुंच गए। अब जितने भी अभी तक हमने सेटिंग्स में बदलाव किए हैं उनको सेव भी तो करना है। उसके लिए ये इंपॉर्टेंट है कि सेव बटन पर इस स्टेज पर क्लिक कर दिया जाए ताकि जो भी आपने किया वो सेव हो गया, अन्यथा आप ये सोचकर निकल गए सेटिंग होगी लेकिन होगी नहीं। तो अब हमारा ये ब्लॉगर का नया बना हुआ अकाउंट पूरा हो चुका है। मैं अभी आपको ये दिखाऊंगा कि आप जो पेमेंट यहाँ से कलेक्ट करेंगे वो आपके पास भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में कैसे पहुंचेगी। उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि हमने ये जो ब्लॉगर का एक नया अकाउंट बनाया, उसमें पांच छह पेजेस लगाए हैं, अलग-अलग विज्ञापनों की सेटिंग की है वाइलेक्स डॉट कॉम और एडस्टेरा डॉट कॉम से, जिसमें खासतौर पर वाइलेक्स डॉट कॉम नाम की साइट का सेटिंग यहाँ पर कर देने से आप पहले ही दिन से अपने ब्लॉगर अकाउंट से कमाई शुरू कर सकते हैं, नए बने हुए या पुराने भी। और आप पाँच डॉलर होते ही कमाकर निकाल कर ले जा सकते हैं। अगर एक दिन में पाँच डॉलर से ज़्यादा आते हैं, एक बार सुबह दस बजे पाँच डॉलर हो गए, एक बारह बजे हो गए, या छः बजे हो गए, तो वो हर बार पाँच पाँच डॉलर निकल निकल के आपके अकाउंट में पहुंचते रहेंगे, यानी चार चार सौ रुपए, ठीक है। वाइलेक्स सिर्फ उसके जरिए, एडस्टेरा डॉट कॉम से अलग कमाई होगी, google एडसेंस से भी होगी, उसकी सेटिंग भी अभी दिखाऊंगा, ठीक है। पहले देखते हैं कि हमारी ये जो ब्लॉगर वेबसाइट बनी फ्री में, ये देखने में आखिर कैसी लगेगी किसी को अगर आता है तो। अब देखिए लेफ्ट में जो ये बहुत सारे पेजेस हैं सबसे नीचे आ जाएंगे जहां लिखा है व्यू ब्लॉग, क्लिक करेंगे। अब देखिए जो भी व्यक्ति आपके इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पर आएगा ये इस तरीके से उसको दिखेगा, ठीक है। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, विज्ञापन मेन चीज है, आपका एक सबसे पहले डला हुआ टूल यहाँ इस तरह से दिखेगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों, जो टूल मैंने अभी आपको प्रैक्टिकली लगाकर दिखाए हैं, जिसमें पहला यही वाला था, आप मेहरबानी करके यही वाले टूल अपने नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट में मत लगाइएगा, क्योंकि अगर आप में से पाँच सौ हज़ार लोगों ने भी अपने नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट में सबसे पहले यही वाला टूल लगा दिया, हालाँकि वो अलग होगा, मैंने इस तरह की सेटिंग करके दी आपको कि आपका जो यही इमेज रिसाइजर का टूल है उसका फॉर्मेट अलग होगा, कलर अलग होगा, सब कुछ अलग होगा, नो डाउट, ओके। लेकिन आप कोशिश ये कीजिएगा कि आप कोई और टूल सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैंने 200 दिए आपको, उसमें से सिर्फ छह ही लगाए हैं, बाकी के जो एक सौ चौरानवे या पचानवे उनमें से कोई सिलेक्ट कर लीजिएगा। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ऐसा ना हो कि अगर सैकड़ों हजारों लोगों ने पहला ही टूल ये लगा दिया, चाहे फॉर्मेट अलग है, सब कुछ अलग है, लेकिन फिर भी वो एक कॉपी सी लगेगा। ये कैसे हो सकता है पाँच सात सौ लोगों ने पहला टूल वही लगा दिया? आप समझ रहे हैं ना? तो इतनी स्मार्टनेस दिखानी है। और आपको पहले भी बताया था, जो आपने अपने ब्लॉगर अकाउंट का नाम रखना है या यूआरएल का नाम रखना है या व्हाटएवर, वो आपने ये नहीं रखना है जो मैंने लिखा हुआ है। इससे मिलता जुलता इन तीनों शब्दों को इस्तेमाल मत करिएगा, कुछ और शब्द रख लीजिएगा ना था फिर आपके कमेंट आते रहेंगे कि सर वो हमारा अकाउंट ब्लॉक हो गया। क्यों? क्योंकि आपने वही नाम अगर सैकड़ों लोगों ने रख लिए तो फिर वो ब्लॉक ही होगा। समझ गए? अब देखिए यहाँ पर कुछ विज्ञापन डले हुए हैं, ये भी एक विज्ञापन ही है कोई, ठीक है, जो एडस्टेरा या वाइलेक्स डॉट कॉम नाम की साइटों ने लगाया है। यहाँ पर एक और विज्ञापन है ये, ठीक है। और थोड़ा सा नीचे आएंगे तो देखिए और विज्ञापन लगे हुए हैं ये, फाइन। और ये बदलते रहते हैं, जब आप देखेंगे तो ये थोड़ा दो दो चार चार मिनट बाद इसको रिफ्रेश करेंगे इसी पेज को अपने अकाउंट में, तो आप देखेंगे कि ये बदल गए, ठीक है। अब इस तरह से नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पर भी विज्ञापन भरे हुए हैं। अब ये वाला जो आपका एक नया वेबसाइट या ब्लॉगर का अकाउंट बना ब्लॉगर के द्वारा, इसका डोमेन आपने नहीं खरीदना। मैंने आपको साबित करके दिखा दिया कि ब्लॉगर आपको लाइफ लॉन्ग फ्री नाम या डोमेन देता है, जिसके ऊपर भी विज्ञापन डलते हैं, आपको लगाकर दिखा दिए। मैंने जो क्लेम किया था कि आपका ब्लॉगर अकाउंट पहले ही दिन से आपको विज्ञापनों के जरिए कमाई करके देगा, वो आपने देख लिया, मैंने आपकी आंखों के सामने ये साबित कर दिया। ये google एडसेंस के विज्ञापन नहीं है, google एडसेंस की कॉम्पिटिटर कंपनियां जो विज्ञापन लगाती हैं वो यहाँ पर ये विज्ञापन आ गए। हमें google एडसेंस से भी कमाई करनी है, ठीक है, हम कोई भी कमाई का तरीका क्यों छोड़ेंगे, ठीक है। लेकिन google एडसेंस बहुत समय लेता है, हर साइट हर चैनल को पहले सौ बार चेक क्रॉस चेक करता है, फिर विज्ञापन लगाता है, और वो भी कंजूसी से दो चार। यहाँ पर हम अपनी मर्जी से जितने मर्जी विज्ञापन भर सकते हैं। तो ये चीज थी जो मैंने आपको सिखानी थी। तो सबसे पहले मैं आपको ये दिखाऊंगा कि ये जो एडस्टेरा और वाइलेक्स डॉट कॉम नाम के प्लेटफॉर्म्स हैं, इनसे पेमेंट आपके पास कैसे आएगी। उसके बाद आपको दिखाऊंगा कि google एडसेंस को भी आप कैसे इस अपने ब्लॉगर अकाउंट में अटैच करेंगे। सबसे पहले एडस्टेरा डॉट कॉम साइट से पैसा कैसे आएगा वो देख लीजिए। अब ये आपके सामने एडस्टेरा का एक पेज खुला हुआ है, मैं इसको बंद कर देता हूं ताकि आपको साफ दिखे, ठीक है। एडस्टेरा डॉट कॉम के ऊपर कैसे आपने पांच मिनट में रजिस्ट्रेशन कर लेना है और कैसे ये सब कुछ आपने यहाँ पर सेटिंग्स करनी है और पेमेंट यहाँ से निकाल कर आप अपने भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में कैसे पहुंचा सकते हैं, इसके बारे में आपको मैंने बताया था थोड़ी देर पहले कि मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बना रखा है, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आपको वो लिंक पर क्लिक करके ऑटोमेटिकली आप उसी हिस्से में पहुंचेंगे उस मेरे वीडियो के, जहां पर एड्सटेरा पर रजिस्ट्रेशन फ्री में करना और फिर यहाँ पर ये सारी सेटिंग्स निकालना और उसके बाद यहाँ से जो पेमेंट आपकी बनती है वो भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में आपके कैसे पहुंचेगी, वो इन्फॉर्मेशन आपको उतने हिस्से को ही मैंने लिंक बनवाकर अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगवा दिया है, ठीक है। तो वहां से आपको पता चल जाएगा। अब दिखाता हूँ वाइलेक्स, वो मैं पहली बार बता रहा हूँ अपने चैनल पर, तो वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा प्रैक्टिकली कि वो कैसे पैसा आएगा। अब ये था वाइलेक्स, ठीक है। ये मैं पहली बार दिखा रहा हूँ, जैसा अभी बताया, आज तक कभी नहीं बताया कि इससे भी कमाई होती है। मेरे स्टाफ ने ढूंढा तो मैंने कहा चलो बता देते हैं। अब यहाँ से पैसा कैसे आएगा वो देख लीजिए। सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि पाँच डॉलर होते ही निकल जाता है, जबकि बाकी प्लेटफॉर्म्स पे जैसे google एडसेंस वगैरह पर सौ डॉलर होने पर ही आप पैसा निकाल सकते हैं। पेमेंट्स पर क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मिनिमम पे आउट पांच डॉलर लिखा है, यानी चार सौ रुपया, ठीक है। पेमेंट स्टेटस एक्टिव दिखा रहा है। पेमेंट आपकी रोज हो सकती है, नेक्स्ट पेमेंट रोज आ सकती है, एक दिन में चार बार भी आ सकती है। आपकी जितनी भी पेमेंट होगी वो आपको यहाँ दिखेगी, ठीक है। जहां से पैसा आपके पास पहुंचेगा वो है पेपाल, इंटरनेशनल पेमेंट गेटवे है। आप इसको देखकर मत परेशान हो जाना यार ये पेपाल बीच में कहां से आ गया। बेसिकली एक पेमेंट गेटवे है। अभी आपको पेपाल का कोई भी प्रोसेस नहीं करना है, ठीक है। जब पांच डॉलर यहाँ दिखने लग जाएं वाइलेक्स के ऊपर आपके विज्ञापनों ने कमा कर दे दिए, उसके बाद पेपाल में दो मिनट के अंदर आपके मोबाइल फोन पर ही एक आपका अकाउंट खुल जाता है, ठीक है। उसके अंदर जिस जीमेल आईडी से आपने इस साइट पर रजिस्ट्रेशन किया था, बस उसी जीमेल आईडी से आप अपना पेपाल का अकाउंट बना लीजिएगा नया, ठीक है। दो मिनट में बनता है और फ्री में। अगर पहले से पेपाल अकाउंट है आपका, किसी और जीमेल आईडी से बना हुआ है तो वो भी चलेगा, ठीक है। और उस जीमेल आईडी को बस यहाँ पर एक जगह ऐड करना होता है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए जहाँ ये अकाउंट लिखा है यहाँ पर जाके मैं आपको दिखा देता हूँ। थोड़ा सा नीचे आएंगे, देखिए जहां पर ये लिखा है your PayPal email address, यहाँ पर आपने वो जीमेल आईडी डाल देनी है जो पेपाल से अटैच्ड है। तो बस आप जब पेपाल का अकाउंट बनाएंगे तो आपका भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट की पूरी डिटेल्स, आईएफएससी कोड वगैरह वहां पर डाल देना होता है और आपकी जीमेल आईडी के जरिए पैसा आपके पास पहुंच जाता है, ठीक है। लेकिन वेट कीजिए पाँच डॉलर होने का, अभी पेपाल अकाउंट बनाने की आवश्यकता नहीं है। अगर है पहले से, आप मेरे वीडियो देखते रहते हैं तो शायद होगा, तो डाल देना। अब रह गया google एडसेंस, वो कैसे अटैच करना है, उसके भी तो पैसे चाहिए, वो भी देख लीजिए। उसके लिए वापस ब्लॉगर अकाउंट पर चलेंगे। अब मैं यहीं से गया था, ठीक है। अब यहाँ पर जहां लिखा अर्निंग्स, यहाँ क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ क्रिएट एडसेंस अकाउंट, यहाँ क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर जैसे ही आप आएंगे, आपकी जो ये ब्लॉगर की नई बनी हुई साइट है या अकाउंट है वो ऑटोमेटिकली आपको दिखा देता है google एडसेंस, क्योंकि ब्लॉगर से आप आए हैं यहाँ पर। और ये सब कुछ इंटर अटैच्ड इसलिए है कि google एडसेंस भी google कंपनी का ही है, ब्लॉगर भी google कंपनी का ही है, ठीक है। तो इसलिए ये आपस में इंटर अटैच्ड होते हैं। तो जैसे ही आपने यहाँ क्लिक किया, इसने बता दिया हाँ जी हमें पता है आपका ब्लॉगर अकाउंट है। अब आप देखिए दोस्तों, आपके सामने सबूत है कि google एडसेंस फ्री के डोमेन पर भी काम करता है। कई यूट्यूबर्स ने ये गलतफहमियां फैला रखी हैं कि अगर आप उनके लिंक पर क्लिक करके कोई प्राइवेट कंपनी का डोमेन नहीं खरीदते हैं तो google एडसेंस उसके ऊपर आपको पैसा नहीं देता, आपके सामने देता है। और मैंने आपको प्रूफ दिखाया था, ब्लॉगर की टीम ने यानी उनके ऑफिस स्टाफ ने हमें मैसेज करके कहा है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, आप बिल्कुल प्राइवेट कोई कंपनी का डोमेन खरीदना बिल्कुल आवश्यक नहीं है, आप जो फ्री वाला है उसी से बेहतर कमाई कर पाएंगे। ठीक है, तो ये यहाँ दिख गया। ओके, और उसके बाद नीचे आएंगे, जहाँ ऊपर येस लिखना है यहाँ पर हमने क्लिक कर दिया और उसके बाद और थोड़ा सा नीचे आएंगे, अपनी कंट्री यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। आप जिस भी कंट्री में हो ये आप काम कर सकते हैं। मैं इंडिया में हूँ, मैंने इंडिया सेलेक्ट कर ली और उसके बाद ये उनके कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, इनको ज़रूर एक्सेप्ट कर लेना है। और सबसे बड़ी चीज़ आपको मैं बता दूं, मिस मत कीजिएगा, इसको सबसे पहले आपने यूं घुमाकर नीचे ले आना है, ये आवश्यक है। इससे google एडसेंस के अकाउंट को ये लगेगा भैया इन्होंने सारी पॉलिसी पढ़ ली है, उसके बाद ये चेक किया है। ओके, छोटा सा नुक्ता है, आप ऊपर ही रखकर एक बार चेक करके देखेंगे तो आगे दिक्कत आ जाएगी। ठीक है, तो ये यहाँ तक नीचे लाना है और उसके बाद स्टार्ट यूजिंग google एडसेंस। अब ये आपके सामने पेज खुलेगा, हम google एडसेंस पर ही हैं अभी। यहाँ पर हमने ये वाला और ये वाला सेक्शन भरना है। ठीक है, यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ आपने इंडिविजुअल ही रहने देना है, यहाँ अपना नाम डाल देंगे, पहले से ही दिखाएगा आपको, फेच कर लिया इसने। आपके आधार कार्ड पर जो भी एड्रेस है आपने यहाँ डाल देना है, पोस्टल कोड 110 जो भी है आपने यहाँ डाल देना है, राज्य यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, फोन नंबर जरूर डाल दीजिएगा, हालांकि ऑप्शनल है। मैं भर के सबमिट कर देता हूँ। अब यहाँ पर देखिए आपके सामने और मेरे सामने भी आपके स्क्रीन के ऊपर ये कह रहा है कि आपका जो फोन नंबर है हम इसको वेरीफाई करना चाहते हैं। उसके बाद जो वेरिफिकेशन है आप टेक्स्ट मैसेज एसएमएस से मंगा लीजिए और सेंड कर दीजिए। यहाँ पर वेरिफिकेशन कोड आ जाएगा, छह डिजिट का डाल दीजिए और सबमिट कर दीजिए। अब ये वाला हमने भर दिया सेक्शन, ठीक है। अब connect your site to AdSense, यानी कि अभी भी ये बाकी है, हमारा जो ब्लॉगर का नया बना हुआ अकाउंट है उसे google एडसेंस से कनेक्ट करें, ठीक है। तो ये हम यहाँ से करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। कह रहा है कि ब्लॉगर आपका जो अकाउंट है वो google एडसेंस से कनेक्ट होने जा रहा है, बस ठीक है, नेक्स्ट हो गया। रिक्वेस्ट रिव्यू, अब ये यहाँ लिखा हुआ आ रहा है कि google एडसेंस आपके ये नए बने हुए या पुराने भी ब्लॉगर अकाउंट को रिव्यू करेगा, तो हम वो रिव्यू करके आपको बताएंगे। कभी ये रिव्यू पांच घंटे में हो जाता है, कभी पांच से सात दिन भी लग सकते हैं, मैक्सिमम पांच सात दिन है, ठीक है। google एडसेंस रिव्यू करता है जहां पर भी आपको google एडसेंस के विज्ञापन या ऐड चलाने हो, ठीक है, चाहे वो कोई वेबसाइट है, चाहे ब्लॉगर का ही अकाउंट है, चाहे वो आपका यूट्यूब चैनल है, ठीक है। तो खैर, लेकिन वो भी जरूरी है, तीसरी कमाई का तरीका वो भी है, हो सकता है वो पहली कमाई का तरीका हो जाए। और वाइलेक्स और एडसेरा डॉट कॉम से कैसे कमाई होगी और तुरंत पहले ही दिन से कमाई होगी वो भी आपने देख लिया। google एडसेंस को कैसे अटैच करना है वो भी देख लिया। लेकिन मैं आपको एक बहुत ज़रूरी इन्फॉर्मेशन देना भूल गया और वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, और वो ये है कि google एडसेंस तब तक आपकी साइट या आपके ब्लॉगर अकाउंट को वेरीफाई नहीं करेगा जब तक कि उसके अंदर आप एक प्राइवेसी पॉलिसी नहीं डालते। तो ये आपको अपनी प्राइवेसी पॉलिसी कहाँ से मिलेगी? तो आपने जाना है google सर्च के बार में और टाइप करना है प्राइवेसी पॉलिसी जनरेटर, ठीक है। जैसे ही आप ये टाइप करेंगे आपके सामने बहुत सारी वेबसाइटें खुल जाएंगी जो यही काम करती हैं, ठीक है।
उनमें से आपने किसी पर क्लिक करके अपने लिए एक प्राइवेसी पॉलिसी निकाल लेनी है और अपने जो ब्लॉगर का अकाउंट है, ठीक है, वहीं जाकर एक नया पेज बनाकर, जहां पर पेजेस लिखा है, मैंने आपको छह सात पेज बनाने सिखाए थे, उन्हीं में से एक नया पेज बनाकर बस वहां पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। इस तरीके से आपका जो ब्लॉगर अकाउंट के ऊपर प्राइवेसी पॉलिसी भी आ जाएगी जो इसकी आवश्यकता है। और उसके बाद google एडसेंस आपके ब्लॉगर अकाउंट में डली हुई प्राइवेसी पॉलिसी को ऑटोमेटिकली उसका सॉफ्टवेयर डिटेक्ट कर लेगा और आपको अप्रूवल तभी मिलेगा, अन्यथा आप वेट करते चले जाएंगे। कोई भी यूट्यूबर ये नहीं बता रहा है, हमने चेक किया है, शायद किसी एक आधे ने बताई हो जिसे वाकई में नॉलेज है, अन्यथा ये लोग चीज़ें ये नहीं बताते हैं आपको। ओके, तो google एडसेंस कैसे आपके नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट या पुराने पर भी कैसे एक्टिवेट हो गया, अब आपको ये भी पता चल गया। तो अब दोस्तों कोई भी चीज़ मैंने नहीं छोड़ी है, बाल की खाल निकाल दी है। नया ब्लॉगर अकाउंट 100% फ्री में, डोमेन जो ये ब्लॉगर खुद देता है उसी का इस्तेमाल करके लाइफ लॉन्ग फ्री आपने अपना नया ब्लॉगर का अकाउंट कैसे बनाना है आपने सीख लिया। अब मैंने उस ब्लॉगर अकाउंट पर पूरी दुनिया के 200 से ज़्यादा देशों के लोगों को आपके इस ब्लॉगर अकाउंट पर पहुंचाने का जुगाड़ भी बता दिया। 200 से ज़्यादा कमाल के ऐसे टूल्स आपको दे दिए जो ऑनलाइन टूल्स हैं, जिनका इस्तेमाल करने के लिए लोग आपके ब्लॉगर अकाउंट पर आएंगे। आपका ये जो ब्लॉगर का अकाउंट है प्रोफेशनल तरीके से कैसे बनाना है वो आपको सिखा दिया। पेजेस कैसे ऐड करने हैं, एडस्टेरा और वाइलेक्स डॉट कॉम नाम की साइटों से आपने तुरंत विज्ञापन लगाकर पहले ही दिन से कैसे कमाई करनी है और google एडसेंस को भी कैसे अटैच करना है ठीक तरीके से, वो भी आपको आज पहली बार यूट्यूब पर, शायद किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आज के मेरे इस वीडियो के जरिए ही पता चला है। तो अब आप इससे कमाई शुरू कर दो। इसके अलावा भी दोस्तों मैंने काफ़ी वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर डाल रखे हैं जिनमें मैंने बड़ी अनोखी जानकारियां दी हैं। अगर आप मेरे बाकी वीडियोस भी देखने के इच्छुक हैं तो मैंने अपने सभी वीडियोस की दो प्लेलिस्ट बनाकर उनके लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लगा दिए हैं। क्लिक करके बाकी भी वीडियोस देख लीजिए, उनसे भी फायदा उठा लीजिए। तो ये थी आज की वीडियो। Thank you very much.